और देखो क्या होगा, अभी तक जो हमने पढ़ा है ना, अगर देखो अभी अब पहले हम बजट की बात करते हैं। अभी जो बजट चल रहा है ना, कौन सा बजट चल रहा है अभी? देखो असल में भी दो बजट चल रहा है। एक बजट है हमने जो दो हज़ार बाईस तेईस के लिए फ्यूचर के लिए बना रखा है, जो हमने अचीव करना है, एक तो वो चल रखा है है ना। और अभी हम अचीव किसको करने जा रहे हैं, दो हज़ार इक्कीस और बाईस का बजट। हमने एक चीज पढ़ी थी, देखो जब बजट निकलता है ना, वो निकलेगा आने वाले साल के लिए, आने वाले साल की बात करेगा। और अब इस बजट को जो आने वाले साल का निकलेगा उसको क्या करेंगे हम, रिवाइज करेंगे। तो इस टाइम हम क्या देख रहे हैं, revise version of twenty one twenty two budget का, जिसकी एंड रिपोर्ट कब तक मिलेगी हमें, इस साल के कम से कम नवंबर दिसंबर तक। जैसे पहले फर्स्ट रिवाइज आएगा, फिर सेकंड रिवाइज आएगा, है ना। तो असल में हमें जो पिक्चर दिखेगी वो कब दिखेगी, इस साल के एंड एंड तक दिख जाएगी। बट साथ में हम कोशिश क्या कर रहे हैं, जो हमारा दो हज़ार बाईस का बजट है उसके लिए हमने कुछ टारगेट रखे हुए हैं। क्लियर है बात? तो अब देखो जो इकोनॉमिक सर्वे है ना, बेसिकली वो किसकी बात करता है, दो हज़ार इक्कीस के बजट की, मतलब बीस और इक्कीस के बजट की, और इक्कीस और बाईस के बजट की, दो हज़ार इक्कीस बाईस और बाईस इक्कीस बाईस के बजट की, कम से कम पिछले तीन साल की। अब जो बजट होगा ना, अब बजट क्या बात करेगा, बजट करेगा कि जो हमने अभी टारगेट रखे हुए हैं किसके लिए, आने वाले साल के लिए, और जो कब हमें दिखेंगे पूरे होते हुए, बल्कि इस साल दिसंबर में नहीं दिखने वाले, कब दिखेंगे, नेक्स्ट ईयर, जब तक उसके रिवाइज वर्जन के ऊपर हम काम करेंगे, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हमने पढ़ा हुआ है सर्वे में, हमने क्या पढ़ा है कि हिमाचल प्रदेश के अंदर जो मंडी होती है ना, मार्केट होती है, जहाँ पे फ्रूट्स वगैरह बेचे जाते हैं, ग्रेन वगैरह बेचे जाते हैं, तो नंबर ऑफ मंडियां दे रखी होगी अभी, मान लो बीस मंडियां होगी। बजट में क्या लिखा होगा कि चार मंडियां और प्रपोज्ड है जो कि बनेगी इस साल के अंदर, कोशिश करेगी सरकार क्या बनाने के लिए। अगर बनेगी तो कहाँ दिखेगी वो, अगले साल के इकोनॉमिक सर्वे में। समझ गया ना बात? और जो बजट है वो क्या करेगा, वो किसके लिए टारगेट रखेगा, आने वाले साल के लिए। अब देखो जैसे हमने अभी पढ़ा है कि इकोनॉमिक सर्वे हमने क्या पढ़ा है, पर कैपिटा इनकम पढ़ी है हमने। एक पिछले साल हमने कितनी अचीव की, इस साल हमने इस साल हमने क्या अचीव करने का टारगेट रखा है, यही है ना। अब जो इस साल जो अचीव करने का जो टारगेट रखा है, जो हमने आगे अचीव करना है, वो किसमें दिखेगा मैं वे बजट में। अगर आपने देखोगा कि सर्वे में एक जगह बोला बोला है कि प्रोस्पेक्ट्स क्या है आगे, कि आने वाले टाइम में हमें क्या मिलेगा, तो पर कैपिटा इनकम कितनी रखी है, दो लाख।
तो जो वहां पे एक वो रखा हुआ है, टारगेट रखा हुआ है, और बजट का भी क्या होगा एक हिसाब से टारगेट ही होगा ना। अब हो सकता है कि हमें क्या करना पड़ेगा, उसको रिवाइज करना पड़े। रिवाइज करने के बाद हमें क्या मिलता है, अगर तो फर्स्ट रिवीजन होगा तो अगले साल के सर्वे में आ जाएगा, है ना, और सेकंड रिवीजन तो उसमें क्लियर नहीं दिखेगा मैं, क्लियर है मैं बात। तो बजट में वो सारी चीजें होगी जहां पे एंड होता है ना सर्वे का, कि आगे हमने करना क्या है, वो सारा किसमें दिखेगा मैं, बजट में, ठीक है ना। और असल में बजट है क्या चीज है, एस्टिमेट ही है ना, कि आने वाले साल के हमने क्या क्या एस्टिमेट रखे हुए हैं, क्या हमने एक्सपेंडिचर क्या करना है हमने, और हमारा रिसिप्ट्स क्या होने वाली है, है ना। तो इस तरह से, समझ गया बात। तो बजट यहाँ से आगे के लिए स्टार्ट होता है। अब इसमें क्या करूंगा मैं, कुछ कुछ फैक्ट्स मैं इसमें छोड़ दूंगा जो बिल्कुल ही फैक्चुअल होगा, है ना। चलो, तो बजट कब का है, दो हज़ार बाईस और तेईस का। तो हिमाचल प्रदेश को first state in Indian administration and first and second in Covid vaccination में, पता ना आपको इस बात का। तो हिमाचल की जो कोरोना काल रहा है इसमें हिमाचल को पहला स्टेट डिक्लेयर किया है, क्योंकि जिस हिसाब से यहाँ पे आपको पता ना, यहाँ हंड्रेड परसेंट कोविड वैक्सीनेशन हो गया था। और स्पुतनिक क्या थी, है ना, और इसको ये वाले फिगर आपने याद नहीं रखने। Government of India provided additional grant, छह हजार करोड़ की एडिशनल ग्रांट दी किसने, सेंट्रल गवर्नमेंट है। अब इंडिया की जी डी पी है एक नजर में नाइन पॉइंट टू परसेंट, है ना, तो ये रखा हुआ है, डिक्लाइन सात पॉइंट तीन परसेंट रहा है, तो इसको भी आप स्किप कर सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे ऐसा जरूरी नहीं कि कोई पूछ ही लेगा इसमें से ना, क्योंकि हमने हिमाचल के देखना है। बट अगर यहाँ पे देखें कि क्या ग्रोथ का रखा है इन्होंने target, agriculture and allied activity nine point three percent, industry ग्यारह पॉइंट और सर्विस सेक्टर आठ परसेंट। तो सबसे ज्यादा किस पे है, इंडस्ट्री पे। तो अभी भी एग्रीकल्चर में कितना रखा है हमने, थ्री पॉइंट नाइन परसेंट, है ना। और अब देखो एक चीज हमने बार बार पढ़ी है, effect of V shaped recovery. तो आज की डेट से कोविड के बाद क्या हो रहा है हमारी इकोनॉमी में, वी शेप्ड रिकवरी। तो वी शेप यहाँ पे पहले इकोनॉमी थी, कोविड कहाँ ले गया है, यहाँ से, यहाँ से हमने क्या कर दिया, फिर से स्टार्ट कर दिया। तो ये क्या बन गई, वी शेप्ड रिकवरी। तो ये पूरे इंडिया की है, हिमाचल की तो है ही है साथ में। और देखो ये स्टेट इकोनॉमी पढ़ा ना हमने ये, तो ग्रोथ कितनी रखी है अब, आठ पॉइंट तीन, है ना, पिछला ही है। और एडवांस एस्टिमेट कितना है जी डी पी का, एक लाख पचहत्तर हजार वन सेवेंटी थ्री करोड़। और देखो पर कैपिटा इनकम आपको याद है ना, पिछली कितनी बढ़ी थी हमने करंट में, है ना, और कांस्टेंट प्राइस पे। अब देखो जो अब आने वाले टाइम के लिए कितनी रखी है, दो लाख एक हजार आठ सौ फिफ्टी फोर ये रखी है इस बारी ग्रोथ, जो कि इतने लेवल पे बढ़ानी है। तो अब ये रख लो याद बस, क्योंकि हमने पीछे रिपीट किया सारा ही, तो इसलिए यहाँ ज्यादा हम नहीं बात करेंगे। अब है जी डेवलपमेंट ऑफ बजट। अब इस बजट में ना ऐसी कौन सी चीजें जो नई नई चीजें है, नई नई चीजें किसमें, एडमिनिस्ट्रेशन एंड गवर्नेंस में। और देखो गवर्नेंस कैसा होना चाहिए हमारा, बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, है ना, और हैंडी होना चाहिए। गवर्नमेंट क्या बोल रही है कि गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीम्स है, करीब करीब इक्यानवे सेंट्रल स्कीम एंड तीस स्कीम किसकी है, स्टेट की। उनके लिए क्या बन रहा है, एक सिंगल नोडल एजेंसी, जो पैसा ट्रांसफर होना है ना, अब एक ही ऐसा डिपार्टमेंट होगा, उन स्कीम का जो फंड है वो एक से ही ट्रांसफर हो जाएगा। उसको क्या बोल दिया, single nodal agency account, N S A. Question बन सकता है प्री में किसके लिए, बट आपको मेंस में कहाँ यूज करोगे, उसमें गुड गवर्नेंस में, है ना। गुड गवर्नेंस एक पार्ट बन गया ना, जहाँ पे क्या हो रहा है, आ, सरकार का मनी बच रहा है, वर्कफोर्स बच रही है। तो नब्बे scheme, ninety one scheme centre की और थर्टी स्कीम किसकी है, स्टेट की। और अब जो पैसा देता है ना क्या, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। अब नेक्स्ट है जी, अब डेवलपमेंट के लिए, अब देखो ना कई बार क्या करते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन उठा लेंगे, कितना रखा है गवर्नमेंट ने डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के लिए, twelve thousand nine hundred twenty one crore, जिसमें से नौ हज़ार डालना है कहाँ पे, स्टेट डेवलपमेंट बजट में, और दो हज़ार चार सौ डालना है कहाँ पे, शेड्यूल कास्ट डेवलपमेंट बजट में, और एट फिफ्टी सिक्स डालना है किसमें, ट्राइबल डेवलपमेंट बजट में। अब हमने देखा था ना, जब बजट बनता है तो बजट के साथ साथ जो पैसा का जो आउटले है वो तीन पार्ट में बांटा जाएगा, एक किसके लिए, पूरे स्टेट के लिए, और एक किस किसके लिए, ट्राइबल के लिए, और किसके लिए, एस सी के लिए। तो तीन लेवल पे जाएगा ये पैसा, तो ये S C, S T and tribal. अब देखो, अब यहाँ पे क्या है कि एम एल ए होता है ना, एम एल ए, एम एल ए के पास कितनी पावर होती है पैसा खर्च करने की अपनी डिस्क्रिप्शन के ऊपर। तो सबसे पहले उसके पास वो तीन फंड है उसके पास, एक है M M L A priority scheme, M L A priority scheme, और एक है विधायक क्षेत्र विकास निधि योजना, और एक है डिस्क्रिशनरी ग्रांट जो किसी योजना के अंदर नहीं आता, अपनी मर्जी से खर्च कर सकता हो, ठीक है ना। तो तीन स्कीम है इसकी, एक हो गई M L A priority scheme, M L A ने कुछ अपनी तरफ से कुछ प्रायोरिटी एरिया देख लिया है, उन उन प्रायोरिटी एरिया में क्या करना है, उसको पैसा खर्च करना है, हो सकता है हेल्थ हो, एजुकेशन हो। अब इसमें पहले अमाउंट कितना था, increase to one fifty crore per legislative assembly, तो शायद पहले एक करोड़ था, ये अब कितना कर दिया, एक सौ पचास करोड़। और अब इसके अंदर क्या क्या होगा उसके, देखो प्रायोरिटी में क्या डाल सकता है वो, रोप वे डाल सकता है, एक है शहीदी द्वार, है ना, जो लोग देश की सुरक्षा के लिए जिनका शहीदी हुई है उनके नाम से क्या बनेगा, एक द्वार बनेगा, तो उसको भी किसके अंदर डाला जाएगा, जो एम एल ए की प्रायोरिटी स्कीम है उसको भी प्रायोरिटी पे रखा गया है।
अब नेक्स्ट है विधायक क्षेत्र विकास निधि। अब एक है विकास के लिए, क्या अब कौन कौन से विकास के एरिया है जिसपे वो काम करेगा। इस पे पहले एक सौ एक पॉइंट एट जीरो करोड़ था, अब कितना कर दिया उसको पूरा दो करोड़। और नेक्स्ट है इसके पास डिस्क्रिशनरी पावर, जो अपनी मर्जी से कहीं भी दे सकता हो, चाहे वो किसी गरीब को दे दे, तो यहाँ पे कितना दे सकता हो, बारह लाख, ठीक है ना। डेढ़ करोड़ एक, दो करोड़ एक, बारह लाख एक, इतनी उसके पास पावर दी गई है कि वो वहां पे पैसा खर्च कर सकता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है जी ग्रामीण सुविधा योजना। और देखो उज, उज्ज्वला स्कीम हमने पढ़ा है, क्या मिलता है यहाँ पे, गैस कनेक्शन। और स्टेट की स्कीम क्या है, गृहिणी सुविधा योजना। तो जो उज्ज्वला स्कीम है ना, उसकी एक पैरेलल स्कीम है ये। और हिमाचल को क्या बनना है, government declared Himachal Pradesh a smoke free state with successful implementation of this scheme. The scheme will continue till twenty twenty three. तो इस टाइम क्या है, हिमाचल देश की क्या है, पहली स्मोक फ्री स्टेट है। और इसके अंदर क्या मिलेगा, थ्री फ्री सिलेंडर, एक का मिलेगा जब आपको कनेक्शन मिलेगा, तो सत्तर हजार रुपये इस पे खर्च करना है। दोस्तों अमाउंट आप छोड़ दो, तो गृहिणी सुविधा योजना, उज्ज्वला स्कीम, और तीन मिलेगा इसके अंदर क्या, सिलेंडर। और इससे भी जो मेन चीज वो क्या है, स्मोक फ्री स्टेट। अब आओ जी एग्रीकल्चर पे। अब देखो जी, हमने मंडी पढ़ा था ना, तो नंबर ऑफ मंडी हमने कहाँ पढ़े हैं, बजट में, सर्वे में। अब तीन मंडी पढ़नी है और पंद्रह करोड़ की, एक पढ़नी है रामपुर, उन्ना वाले रामपुर में, एक मजारी बिलासपुर में, और एक रियाली एंड मिलवा कांगड़ा में। अब ये क्वेश्चन बनता है प्रीलिम्स के लिए कि कौन सी चार नई मंडियां बन रही है। एक रामपुर में है, एक मजारी में है, एक रियाली एंड मिलवा में है। और हमने ग्रोथ कितना रखा है, आठ पॉइंट सात परसेंट। और state government constituted export group under the chairmanship of professor Ramchand, member of NITI Aayog. हमने किस तरह से हमारे जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है ना, उसको किस तरह से इसका एक्सपोर्ट बनाना है, उसके लिए कमेटी किसके अंदर बिठाई गई है, राम प्रसाद प्रोफेसर रमेश चंद। अब देखो नेक्स्ट है यहाँ पे प्रकृ प्राकृतिक खेती संरक्षण योजना, हमने पढ़ी है ना स्कीम, और ये किसके लिए है, नेचुरल फार्मिंग के लिए। अब इसमें क्या किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने, एक कंक्लेव होता है ना, मीटिंग मीटिंग होता है ना बहुत सारे लोगों की, तो मीटिंग हो रही थी गुजरात में। तो गुजरात में मीटिंग होते हुए पीएम ने किसको, लोगों को बताया कि आप एग्जाम्पल सेट करो किसी तरह, हिमाचल की तरह। और हिमाचल ने इसी खुशी में क्या कर दिया, इतना बड़ा बजट बना दिया, कितना, एक हजार पांच सौ crore has been proposed to promote natural farming. Himachal Pradesh is the first state to promote natural farming at the government sector. ठीक है ना। तो देखो ना, एक मोटिवेशन मिल गया ना स्टेट के लिए। अगर पीएम ने क्या कर दिया वहां पे भाषणबाजी में बोल दिया कि अगर इंडिया को किसी को अपना मॉडल स्टेट मानना चाहिए नेचुरल फार्मिंग को माना है हिमाचल, और हिमाचल ने और ज्यादा उत्साहित होकर क्या कर दिया, एक करोड़ पन पाँच सौ करोड़, पंद्रह सौ करोड़ फिर से लगा दिया। और क्या बनना चाहता है Himachal? Climate chemical free state. अब ये वाला जो नीचे वाला फिगर है ना, इसको आप स्किप भी कर सकते हो। जैसे पाँच पचास हजार एकड़ land will be brought under this year, है ना, natural farming. One model of natural farming, एक मॉडल पंचायत बनानी है और साथ में क्या करना है, सौ विलेज बनाने हैं नेचुरल फार्मिंग के ऊपर, है ना, ये टारगेट है सरकार के। और fifty thousand farmer will be certified as natural farmers. देखो ना, जिसको सर्टिफिकेशन मिलता है ना नेचुरल फार्मिंग का, उनका प्रोडक्ट जिस जिस मर्जी मंडी में ले जाओ हिंदुस्तान के, अगर उनको सर्टिफिकेट होगा, अपना प्रोडक्ट को अगर बेचोगे तो उनको एक्स्ट्रा पैसा मिलेगा उस चीज के लिए, है ना। नेक्स्ट है जी two dedicated natural farming produce mandi, दो मंडियां बन रही है, अभी बताया नहीं कहाँ बननी है। And open in the state, ten other mandi will have to be dedicated to space to sell natural farming produce. और एक कॉर्नर बनना है जहाँ पे हिमाचल का जो प्रोडक्ट्स है वो कहाँ जाएगा, दिल्ली में, यहाँ भी जाएगा। Government has announced research and development grant, research and development grant भी बता दी गई है। अब यहाँ पे एक मंडी है, याद रखना हमेशा, पराला मंडी, यह है डिस्ट्रिक्ट शिमला में, ये काफी फेमस होती जा रही है आज की डेट्स, है ना। और ये एक मॉडल मंडी है, being developed as model mandi. Five thousand metric capacity cold store will be set up in improving the store of fruit and vegetable in the mandi. तो कई बार सीधा डायरेक्ट ही पूछ लेता है कि पराला मंडी है कहाँ पे, तो पराला मंडी डिस्ट्रिक्ट शिमला, ठीक है ना। और देखो नेचुरल फार्मिंग के बारे में वहां जो पढ़ा था, इसके अंदर एडिशन क्या कर दिया। देखो अगर आपको मेंस के लिए आंसर लिखना है ना, तो फिगर छोड़ो, आप कौन कौन से आपने पॉइंट रखने अपने याद, जो की पॉइंट्स है इसके अंदर। सबसे पहले क्या है, एक लैंड डिक्लेयर कर दी है जिसको किस में कन्वर्ट करना है, नेचुरल फार्मिंग है। At least one model of natural farming will be developed. एक मॉडल नेचुरल फार्मिंग किसमें करनी है, पंचायत लेवल पर, दूसरा पॉइंट। तीसरा है नेचुरल फार्मिंग विलेजेस, और चौथा है फार्मर्स को क्या करना है, उनको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना है और साथ में क्या देना है, इनके लिए स्पेशल मंडी, और इंटरनेशनल जो मंडी है दिल्ली की, उसमें भी क्या इनके लिए एक अलग से स्पेस होगा। रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर काम किया जा रहा है, और पराला मंडी में साथ में क्या कर दिया उन्होंने, स्टोरेज बना दी। तो ये सारे कीवर्ड्स है, है ना, तो अगर आपको लिखने होंगे मेंस के आंसर में। और थर्टीन मार्केट यार्ड्स है, और जिका है ना, कहाँ का जिका, जापान, जापान की एक कॉर्पोरेशन है जो फंड करती है, तो इनको। और फ्लावर मंडी याद रखना, फ्लावर मंडी बड़ी न्यूज में रही थी पीछे ना, परमाणु में है ये।
आता ना एंसिलरी हॉर्टिकल्चर के एक पार्ट क्या है, फ्लावर्स। परमाणु में पता है क्यों न्यूज में रही है, जैसे इन्होंने स्टार्ट किए, स्टार्ट होने के बाद कुछ दिन के बाद ही बंद हो गई, है ना। तो इसके लिए बड़ी वो थी जो होता ना, जिन्होंने वीडियो वीडियो बना दी इसकी कि देखो जी मंडी खुली थी यहाँ पे फ्लावर के लिए और खोलते बंद हो गई, ठीक है ना। और अब देखो ना आपके सिलेबस में क्या है, medicinal and herbal plant in Himachal, medicinal and herbal plants in Himachal, उसको मद्देनजर रखते हुए हिमाचल में हींग एंड केसर कल्टीवेशन स्टार्ट हो गया। और गवर्नमेंट और क्या लेके आ रही है, दालचीनी district Una and mont fruit कहाँ पे है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। और in collaboration with the Institute of Himalaya Bio Resource Technology, अब ये कहाँ पे है, पालमपुर में। अब ये भी क्वेश्चन बनता है, ठीक है ना, हिमा Institute of Himalayan Biosource Technology ये कहाँ पे है, हमीरपुर में। Possibility of growing dragon fruit, dragon fruit देखा है आपने, है ना, जैसे नेपाल में काफी होता है ड्रैगन फ्रूट, और इसकी भी मार्केट बनती जा रही है हिमाचल में। तो ये सारा क्या हो गया, डाइवर्सिफिकेशन, है ना। और जैसे अगर हम बात करेंगे कि किसानों की इनकम को बढ़ाना है, डबल करना है, तो उसमें सारा क्या करेगा, ये हेल्प कर हेल्प करेगा ना। और हमने एक चीज पढ़ी थी, farmer producer organisation are being set up provide direct linkage to farmer to the market. तो जो ये पी एफ है ना, इनका क्या होगा, सीधा लिंक होगा किसके साथ, मार्केट के साथ। और twenty P F O will be established, अभी नंबर छोड़ दो कितने एस्टेब्लिश हो गए, और कि दस will relate to natural farming. तो ये फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है, इनका भी किसके साथ लिंक है, नेचुरल फार्मिंग के साथ। और कोऑपरेशन डिपार्टमेंट will यहाँ पे establish every block, block level पे एटलीस्ट क्या होना चाहिए, एक ई पी होना चाहिए। नेक्स्ट है जी हॉर्टिकल्चर, हिमाचल क्या बोलते हैं, fruit bowl. New horticulture policy will be prepared, आने वाली है कुछ टाइम है। और देखो ये हमने पढ़ा है floriculture, orchids, ornamental plants, ornamental plant समझते हो ना, सजावट के लिए होता है, तो इसको भी। और इसके लिए क्या है, पुष्प क्रांति योजना, ये भी हमने पढ़ा सर्वे में। और नेक्स्ट है special plantation drive will be started, bee flora and Indian varieties of bee, bee के लिए भी काम बात हो रही है। अब नेक्स्ट है three crore will be spend to promote production of shiitake and dingri variety of mushroom. ये क्वेश्चन देखो, बड़ा ऐसे क्वेश्चन आते हैं ज्यादातर, ये शिताके एंड डिंगरी किसकी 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 वैरायटी है, इस वैरायटी ऑफ मशरूम। और cluster cultivation of jamun and mewa, ये भी प्रमोट कर रहे हैं। High density plantation, immunity booster crop. High density plantation समझते हो क्या होता है?
हाई डेंसिटी प्लांटेशन ना जैसे ज़्यादातर फ्रूट्स में होता है। फ्रूट्स में क्या होता है देखो, जैसे मान लो एप्पल का होता है, एप्पल का बहुत बड़ा पेड़ होता है। अब होता क्या है, जैसे हिमाचल में बीघा होता है ना, बीघा, तो एक बीघा में कितने पेड़ लगेंगे, दस पेड़। और वो दस पेड़ प्रोडक्शन क्या देंगे, ज्यादा देंगे वो, पर देंगे कम से कम पंद्रह साल बाद, पंद्रह साल वेट करना पड़ेगा उनका, पंद्रह साल के बाद वो देंगे फसल। और अब देखो उसका ये भी होता है कि वो फसल देते हैं अपने सीजनली, अपने टाइम से देते हैं, थोड़ा लेट आती है उनकी फसल। अब जो हाई डेंसिटी प्लांटेशन पता क्या होती है ना, उसको ना छोटे छोटे पेड़ लगे, इतने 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 पेड़ हो गए, और वो दो साल के बाद ही क्या करेंगे, फ्रूट देना स्टार्ट कर देंगे। और साथ में क्या होगी, उसकी अर्ली वैरायटी होगी, है ना। तो अब इसकी तरफ ही जा रहे हैं। और इम्यूनिटी बूस्टर क्रॉप्स ये जा रही है इधर। अब नेक्स्ट है जी सेवनटीन्थ एनिवर्सरी किसकी, सत्यानंद स्टोक जी। पता ना सत्यानंद स्टोक क्या थे, जिन्होंने हिमाचल में एप्पल लाया था। कहाँ पे है, शिमला। शिमला में एक एरिया है Kotgarh, Thanedar and adjoining area. Kotgarh पड़ता है शिमला में। तो कोटगढ़ वो एरिया है जहाँ पे ना ब्रिटिशर्स ने रहना स्टार्ट कर दिया था, काफी ब्रिटिश कल्चर भी है उस एरिया में। और वहां पे समझ लो पहली पहली बार वहाँ पे सेब के प्लांट लगे थे, है ना। अब तो वहाँ के जो प्लांटेशन है ना वो थोड़ी पुरानी हो गई है। अब क्या हो गया, जो अदर एरिया है उसके नियर बाय, जैसे जुब्बल, कुटखाई, रोडू, है ना, उधर उधर एक्सपेंड हो गया है। बट वहाँ पे क्या है, वो एक डाइंग स्टेज में है और थोड़ा क्लाइमेट क्लाइमेट भी थोड़ा चेंज हो गया है। अब उनके लिए क्या कर रहे हैं ये ये सत्यानंद स्टोक ट्रेल बना रहे हैं। जैसे होता है ना, उसके नाम के साइन बोर्ड लगा दिए और छोटे छोटे सड़क रास्ते से बना दिए, है ना, ताकि एक अगर कोई उस एरिया में जा रहे हैं ना, टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू जा रहे हैं, तो उनको ना एक इस तरह का एनवायरनमेंट मिलेगा कि नई नई जगह जा रहे हैं, छोटे छोटे क्लस्टर बेस्ड एरियाज में जा रहे हैं, है ना, और ऑर्चर्ड में जा रहे हैं। तो ये इसको क्या बोल दिया, सत्यानंद स्टोक ट्रायल करके, है ना। और comprehensive plan to be developed through the convergence with the coordination, कौन कर रहा है इसमें, horticulture, tourism and language and culture department. इतने डिपार्टमेंट जुड़े हुए हैं इसके साथ जो इसको करेगा। कौन, कौन सी ईयर बना रहा है, सेवेंटी फिफ्थ। नेक्स्ट है जी सी एस स्टोर सचोत मंडी में, रिकोंगपियो किन्नौर और ग्याबोंग किन्नौर चंबा। तो यहाँ बनने क्या नए C A store. Already C A store कहाँ पे है, रोडू में, गुम्मा में, जरोल टिक्कर में और तुतुपानी एंड भुंतर। ये ऑल अब देखो ना, अगले साल अगर ये बन कर आएगा ना, अगर ये बन गया सारे तैयार हो गए, तो कहाँ मिलेगा मुझे अगले साल, सर्वे में, है ना। तो अभी इनके ऊपर भी काम हो रहा है, इनको और इनकी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, हमने पीछे बढ़ा था ये। और उसके बाद है फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिट, अगेन ये कहाँ पे है, पराला में, शिमला में। और fruit processing unit unit located at Parmanu and Jarol, यहाँ पे भी है।
Market yard Paonta Sahib, Kangani and सात, तो मार्केट यार्ड बना रहे हैं परमाणु के साथ जोड़ के इनको, तो ये भी देख लेना आप। और माइनर इरिगेशन प्रोग्राम के ऊपर काम, जैसे हमने पढ़ा था ना सर्वे के अंदर, हमने पढ़ा था कौन सा कमांड एरिया है ना, कमांड एरिया के अंदर क्या थी, माइनर था, मीडियम इरिगेशन था, तो अभी नौ सौ हेक्टेयर का और टारगेट रखा हुआ है है ना। तो ये भी ऐसी वाली इंफॉर्मेशन आप स्किप भी कर सकते हो, है ना। Horticulture development project two centre of excellence, ये क्वेश्चन बन सकता है। हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए टू सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, एक बनाएगा कहाँ पे, शिलारू, ये भी कहाँ पे है, शिमला में, और एक बनेगा कहाँ पे, पालमपुर में। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, शिलारू एंड पालमपुर। नेक्स्ट है ये, अब देखो इसको जैसे पाँच सौ चालीस crore has been provided horticulture sector, कभी पूछ ही लेते हैं कितने करोड़ है, पर इसको छोड़ दो, ज्यादातर पूछते हो जैसे एजुकेशन के लिए कितना आया, हेल्थ के लिए कितना आया ना, इसमें एक पर्टिकुलर के लिए नहीं पूछेगा। नेक्स्ट है एनिमल हस्बेंड्री एंड प्रोटेक्शन। अब इसमें कुछ कुछ शब्द है इसमें, और गोवंश, गौशाला एंड काउ सेंचुरीज, तो टोटल कितनी है अभी यहाँ पे, increase six thousand to twenty thousand, बीस हजार अभी यहाँ पे क्या है, गोवंश, गौशाला एंड सेंचुरीज। और उसके बाद देखो ना आप हिमाचल में बहुत सारे जो डंगर होते हो सड़कों में पाए जाते हैं, है ना। और नेक्स्ट है five new cow cow sanctuary and गौशाला, इसको भी देख लेना। ये पता कहाँ काम आते हैं आपको, मेंस के लिए। अगर मेंस में कहीं पूछ लिया कि हिमाचल प्रदेश क्या कर रहा है, तो यह लिख सकते हो हिमाचल पहाड़ी काउ को, कौन सी पहाड़ी काउ हिमाचल। देखो जी नेक्स्ट, और गवर्नमेंट क्या कहता है, अगर कोई बंदा प्राइवेट में अपनी बना रहा है ना, गौशाला बना रहा है, तो उसको पैसे दिए जाएंगे पाँच सौ रुपये पर काउ और सात सौ पर काउ पर मंथ, कुछ ऐसा अमाउंट दिया जाता है। पर इससे छोड़ो कितना देता है, पर आपने क्या रखना है इसका नाम गोपाल, तो गोपाल इसके लिए काम कर रहा है। टू मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट, ये हमने पहले पढ़े, एक लग रहा है कहाँ पे दत्तनगर और एक कहाँ पे है चक्कर। और ये नीचे वाली फिगर आप छोड़ दो, मिल्क प्रोक्योरमेंट प्राइस कितना था, सात रुपये पर लीटर, वहीं घर में जाके, अब इसको थोड़ा बढ़ा दिया है, इतना कोई नहीं पूछता। और forty four voluntary mobile veterinary ambulances call centres, ये भी मेंस के लिए कोई प्री में नहीं आएगा। और two thousand sheep sheep unit, rural backyard sheep development scheme, ये हमने पढ़ी है पीछे, इस पर कुछ नहीं आया क्वेश्चन इसमें से। National artificial insemination programme phase three में चला हुआ है, इसको छोड़ सकते हो। अब नेक्स्ट है मुख्यमंत्री आरोग्य पशुधन योजना, यह है are now eligible to be provided veterinary pharmacist. और अब देखो ये क्वेश्चन कभी पूछ ले कि कितना इस बारी एनिमल एनिमल हस्बेंड्री के लिए पैसा रखा है, तो आंसर क्या होगा, four sixty nine crore. Factual है, याद है तो ठीक है, नहीं रहता छोड़ दो। अब देखो ट्रॉट है, ट्रॉट के कितनी है, one twenty new trout units, और न्यू फिश पॉन्ड्स, ये कोई पढ़ने का कोई जरूरत नहीं, इसको आप छोड़ सकते हो।
कितना डाटा कहीं रहेगा ना याद। और पाँच सौ यूथ को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, इसको भी आप स्किप कर सकते हो। एक एक नज़र मार देना डाटा पे तो इसको। फिर है जी सोशल सिक्योरिटी स्कीम, इसको हमने पहले पढ़ लिया सारा ही, अब आप खुद देख लेना इसको क्योंकि इसमें डाटा ही है है ना, कि इतना से इतना हुआ, इतना से इतना हुआ। इसको मैं स्किप कर रहा हूँ। बस आपने एक चीज़ इसमें ध्यान रखनी है जो नई चीज़ है, देखो ना जो इनकम है ना, ये देखो आठ सौ पचास वाले कितनी कर दिया है हज़ार, और हज़ार वाले कितनी कर दिया है पंद्रह सौ, एक हज़ार एक सौ पचास, और पंद्रह सौ वाले कितनी कर दिया है सतारह सौ। अब दूसरा पता क्या है ना, यहाँ पे women in the age of sixty, देखो जो इंक्रीज बेनिफिशियरी है ना, women in the age of sixty to sixty five also be entitled to old age pension scheme. तो वुमेन कितनी की एज कितनी है सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव। अब मेन की कितनी है ये सिक्सटी टू सिक्सटी नाइन। अब हमने पढ़ा है ना, देखो जो ओल्ड एज स्कीम होती है सिक्सटी टू सिक्सटी नाइन मिलती है, और उस अभी देखो जो सिक्सटी से सिक्सटी नाइन वाले हैं ना, इसके लिए कुछ क्राइटेरिया रखे हुए हैं, आप कितनी इनकम होनी चाहिए, आपका इतना होना चाहिए। अब जो सिक्सटी नाइन से ऊपर टप गए उनके लिए क्या है, कोई कोई क्राइटेरिया नहीं है और अमाउंट भी क्या है ज्यादा है। बट जो विमेन है ना वो कहाँ से शुरू हो जाती है, सिक्सटी सिक्स की एज से ही। क्लियर है बात, जो हमने पीछे नहीं पढ़ा था, सिर्फ ये याद रखना आपने। तो वुमेन की कितनी है जो ओल्ड एज है सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव, और मेन की कितनी है सिक्सटी टू सिक्सटी नाइन। एक ही रखना आपने याद इसमें। नेक्स्ट है women child development and welfare. और देखो वुमेन चाइल्ड डेवलपमेंट और चाइल्ड राइट्स है ना, हंगर, अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी, ये सारे आपके किसमें है, सिलेबस का पार्ट है ये। अब मुख्यमंत्री बाल पोषण योजना, अब आपको याद है हमने क्या पढ़ा था एक स्कीम, पोषण अभियान, वो किसका है, सेंटर का है ना। वो तो एक, अब उसके साथ हिमाचल ने क्या चला दिया अपना बाल पोषण, मुख्यमंत्री बाल सुपोषण अभियान। इसमें दो डिजीज की उन्होंने आइडेंटिफाई किया है जिसके ऊपर पूरा काम करना है, वो है डायरिया एंड निमोनिया। ये भी क्वेश्चन बनेगा कि किस दो स्कीम को, दो डिजीज की उन्होंने बात करी है। अब नेक्स्ट है, साथ में किसे लड़ना है, एनीमिया, हाइपरटेंशन एंड एनीमिया और undernourished children, I E C activities and monitoring, होता है ना आई ई सी का हॉस्पिटल होता है। और sixty five crore will be spend on मुख्यमंत्री बाल सुपोषण योजना। ये भी आपने याद रखना, क्योंकि देखो ना ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट होते हैं जैसे नए नए होते हैं, जैसे एक बार पूछा था उन्होंने मनरेगा के लिए कितना पैसा रखा है इस साल, है ना, मनरेगा के लिए कितना रखा है, अगर मनरेगा के लिए पूछ सकता है ना तो उसको पूछ सकता है, तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड इसके लिए रखा है। और अब देखो अभी तक हमने क्या पढ़ा है, सर्वे में हमने पढ़ा है विडो रीमैरिज को कितना पैसे मिलता है, पचास हजार।
अब अगली बारी के लिए कितना कर दिया है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड। और देखो अब क्वेश्चन क्या आएगा आपके हिसाब से, अगर तो आएगा क्वेश्चन कौन से वाला कि अभी कितना है, तो आंसर होगा फिफ्टी थाउजेंड। अगर आएगा बजट में कितना प्रपोज किया है तो आंसर कितना होगा सिक्सटी फाइव, है ना। मुख्यमंत्री बाल उधार योजना और person grant twenty thousand increase to thirty five to children living Bal Ashram. आपको पता है ना हमने क्या पढ़ा था, जो बाल आश्रम है ना, अगर उस बाल आश्रम से कोई लड़का बाहर जा रहा है अपनी स्टडी के लिए या कुछ काम करने के लिए, तो उसको कितने पैसे मिलते हैं, बीस हजार। बट अब उनको भी कितना कर दिया है, पैंतीस हजार। मुख्यमंत्री असहाय बाल पुनर्वास योजना, उसका भी सेम असहाय कौन होगा, जिसका कोई घर नहीं है, पेरेंट्स नहीं है, उसके पुनर्वास के लिए भी क्या है, इन्होंने कुछ प्रोविजन रखा है, पर यहाँ पे प्री में ये क्वेश्चन भी एक्सपेक्टेड है, ठीक है जी। नेक्स्ट है पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस। और अब देखो ये फिर से अगेन आप छोड़ सकते हो कि पंचायत राज के पास ठीक है क्या है, वाटरशेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है, है ना, फिफ्टी फोर थाउजेंड हेक्टेयर के अंदर लाना है इसको, इतना नहीं आप याद रख पाओगे। और अभी जो स्कीम है ना वाटरशेड वाली, वो किसके अंदर आती है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। और पंचवटी योजना के अंदर कितने अट्ठाईस पार्क बन रहे हैं, किसके अंदर, मनरेगा। अगर याद है ना आपको, गांव में क्या चलती है, मनरेगा, और वहां पे क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं, पंचवटी योजना। तो जो मनरेगा में जो काम करने वाले लोग हैं वो क्या बनाए गए, पंचवटी योजना। तो इस साल के लिए ये बोला गया है कि हमने कितनी पंचवटी योजना बनाई, और अट्ठाईस। A plant based on plasma technology की बात की गई है इसमें, और एट थाउजेंड बिलो किसके लिए, plastic solid waste and grey liquid waste management, ये भी छोड़ सकते। अब देखो ना इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है कि इस टाइम कितना इनका पैसा मिलता है। देखो जिला परिषद पता ना आपको, जिला परिषद के चेयरमैन को कितना मिलेगा, पंद्रह हजार। पहले अब बड़ा कितना है ये, तीन हजार, तो उसका मतलब पहले कितना था, बारह। वाइस चेयरमैन को मिलता है दस हजार, मेंबर को मिलता है छह हजार, चेयरमैन ऑफ पंचायत समिति नौ हजार, वाइस चेयरमैन को सिक्सटी फाइव, प्रधान जो गांव होते हैं उनके कितने पाँच हजार पाँच सौ, और उप प्रधान पैंतीस सौ, और मेंबर को कितने मिलता है, तीन सौ। ये इनका ऑनरेरियम है जो इनको काइंड ऑफ सैलरी बोल सकते हैं इनकी, ठीक है ना, इतना पैसा मिलता है इनको। अब क्या पता पूछ ले अभी कितना, क्योंकि अभी रिवाइज हुआ है है ना। तो सबसे ज्यादा किसका है, जिला परिषद के चेयरमैन का पंद्रह हजार रुपये, ठीक है जी। मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना। अब सशक्तिकरण योजना के लिए अब देखो, अब आपको याद होगा हमने पढ़ा था एक स्कीम, क्या नेशनल लेवल पे क्या स्कीम है जहां पे सेल्फ हेल्प ग्रुप पे ज्यादा फोकस किया जाता है, कौन सी स्कीम थी, Ajeevika scheme, national rural livelihood mission. अब नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन का स्टेट वर्जन क्या हो गया, मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना था ना वहां पे। तो नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंदर क्या बनेंगे, self help group. Self help group को यहाँ मिलेगा फंड मिलेगा, और बाद में इनको एक रिवॉल्विंग फंड मिलता है, इनका बैंक में अकाउंट खुलता है, इनको ट्रेनिंग दी जाती है। और अब देखो इस टाइम क्या होगा स्टेट को, एक तरफ कौन सा बेनिफिट ले रहा है स्टेट, सेंटर वाला नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंदर, एक तरफ कौन सा बेनिफिट देगा, मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना, ठीक है ना। अब पच्चीस हजार तक का टॉपअप दिया जाएगा पहले ही। और अब देखो एक बेनिफिट क्या देगा सरकार, जिन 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 लोगों ने को इसके अंदर रजिस्टर कर दिया उनको साथ साथ क्या मिलेगी, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना। देखो याद है ना आपको, सुरक्षा बीमा योजना किसके लिए थी, एक्सीडेंटल डेथ, अठारह से पचास साल की, पचास साल तक के एज की बात की थी। और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति कितने तक की थी, सत्तर साल तक थी ना, अगर आपको याद होगा, प्रीमियम अलग अलग थे। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति, जीवन ज्योति क्या थी, नेचुरल डेथ भी तो हो सकती है ना, सत्तर साल तक था ना उसका। हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। सुरक्षा बीमा सत्तर है और एक में कितनी है, पचास। और पहले वाले की प्रीमियम कितनी है, बारह सौ, और दूसरे वाले कितनी है, तीन सौ। और देखो प्रीमियम पता क्या क्वेश्चन बनेगा ना, जो करंट बजट हैज प्रपोज मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना, स्टेटमेंट ए। दूसरी स्टेटमेंट क्या लिख लिख लेगी, ये जो योजना होगा ये क्या इंक्लूड करेगा, बेनिफिट ऑफ प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना एंड प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना। अब बताओ कौन सी स्टेटमेंट सही है। और ये कैटेगरी वन पढ़ा था ना हमने, अब देखो उसी में पढ़ा था हमने, कैटेगरी वन वालों के लिए क्या है, इंटरेस्ट कितना रहेगा, चार परसेंट, और कैटेगरी टू डिस्ट्रिक्ट के लिए कितना है, सेवन परसेंट। और एक जगह हमने भी ये भी पढ़ा था, वैसे तो कैटेगरी वन में भी कितना है, सात परसेंट है। अगर कोई रेगुलर अपना पैसा वापस कर रहा है रोटेशन में तो उसका क्या कितना रह जाएगा, चार परसेंट। बट जो दूसरे वाला है इनको कितना दिया जाता है, सात कितना कर देंगे, पांच। और नेक्स्ट है, अब ये देखना, ये रखना याद आपने कि कितना रुपए इस रिफंड किया है, एक हजार छह सौ बासठ crore has been provided Panchayati Raj and rural development. तो इसका अभी अभी नजर मार लो, पेपर के एक दिन पहले की नजर मार चले जाना, आ गया ठीक है, नहीं आया तो भी ठीक है जी। अर्बन डेवलपमेंट अभी तक हमने क्या पढ़ा है, अभी तक हमने पढ़ा है पचास परसेंट शेयर खर्च करेगा स्टेट गवर्नमेंट और पचास कौन करेगी, जो लोकल बॉडी है। अब कितना कर दिया इसको, seventy five and twenty five का रेशियो, और ट्वेंटी फाइव कौन करेगा, लोकल गवर्नमेंट। और अटल श्रेष्ठ शहर योजना पढ़ा ना हमने, अटल श्रेष्ठ शहर योजना में अब देखो ना, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे अटल श्रेष्ठ शहर योजना में किसको अवार्ड मिलता है? पहली ऑप्शन होगी फर्स्ट थ्री नगर पंचायत, दूसरा होगा first three municipal council, third होगा फर्स्ट थ्री म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन। क्या आंसर होगा? हाँ, फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है ना। बट बजट में क्या बोल दिया इन्होंने? बजट में बोल दिया है अब क्या करेंगे इसको, अब इसमें म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को भी क्या करने की बात किया है, ऐड करने की बात की है कि आने वाले टाइम में, क्योंकि अब कितनी है सारी टोटल कितनी कॉर्पोरेशन है, फाइव, पहले तो दो ही थी ना, अब कितनी हो गई पांच। तो आगे से क्या होगा, इसको भी अवार्ड मिलेंगे, है ना। इसमें कितना मिलेगा उन्होंने पहले पढ़ा है। अब इनका भी सैलरी है, मेयर को कितने मिलता है पंद्रह हजार, डिप्टी मेयर को कितना मिलता है दस हजार, काउंसलर ऑफ म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन पैंसठ सौ, प्रेसिडेंट ऑफ नगर पंचायत, पता ना आपको कॉर्पोरेशन में क्या होता है मेयर, और नगर पंचायत में क्या होता है प्रेसिडेंट आठ हजार, वाइस प्रेसिडेंट पैंसठ सौ, काउंसलर ऑफ नगर पंचायत तीन हजार, प्रधान ऑफ नगर पंचायत छः हजार पाँच सौ, उप प्रधान पाँच हजार, मेंबर ऑफ नगर पंचायत। ये भी आप एक बारी पेपर के दौरान ही जाओ। और अब ये भी रखना याद, कितना पैसा दिया इस बारी, सात सौ तेरह करोड़, इतना फंड है जी। अब है जी क्वालिटी एजुकेशन। क्वालिटी एजुकेशन देखो ना, एक चीज हमने हम देख रहे हैं अभी, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसको इम्प्लीमेंट करने वाली हिमाचल बन रही है पहली स्टेट। और देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में क्या है, early child care and education, यही है ना। देखो हमने अभी तक क्या पढ़ा है पॉलिटी में, राइट टू एजुकेशन। तो राइट टू एजुकेशन किसके लिए है, छह से चौदह साल के बच्चों तक के लिए फ्री है। बट जो राइट टू एजुकेशन के जो ड्रॉबैक है ना, वो किसमें दे रखा है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में। क्योंकि राइट टू एजुकेशन तीन से छह साल तक के बच्चों को क्या करता है, निग्लेक्ट करता है, ठीक है जी बात। और साथ में किसको किसकी बात नहीं करता, चौदह से लेकर अठारह तक। तो इस हिसाब से राइट टू एजुकेशन में चाइल्ड कहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, करीब करीब तीन साल से तक लेकर कब तक, अठारह साल तक। हमारे कंट्री में ना हमारे जितने लॉज हैं, हर एक लॉ में चाइल्ड की डेफिनेशन अलग है। अगर जो जुबनाइल वाला है उसमें अलग है, और इधर एजुकेशन वाला है इसमें अलग है, है ना। और अगर कोई और क्राइम वाला है उसमें कोई और है। तो अब इसमें क्या बोला गया कि जैसे देखो साइंस क्या बोलती है कि अस्सी परसेंट जो ब्रेन की जो डेवलपमेंट होती है वो कहाँ तक होती है, पाँच साल तक। तो अस्सी परसेंट जो ब्रेन डेवलप होता है बच्चे को कब तक होता है, पाँच साल तक। और एजुकेशन किसकी बात करती है, छह साल से। तो इसका मतलब क्या करना पड़ेगा, मैं स्कूल खोलने पड़ेंगे किस बच्चों के लिए, तीन से छह साल के बच्चों के लिए। तो हिमाचल प्रदेश ने इसमें बड़ी तेजी दिखाई है, three to six year government primary school under new education policy, ये हो गया। और हाइब्रिड तरह के स्कूल हो गए जहाँ पे खेलना पढ़ना बराबर चलेगा। और श्रेष्ठ शिक्षा गुणवत्ता प्रोत्साहन योजना, और क्या मिलेगा, श्रेष्ठ शिक्षा गुणवत्ता। शिक्षा गुणवत्ता क्या हो गई, क्वालिटी एजुकेशन। अब ये बोल रहे हैं कि हम एक काम करेंगे, जितने भी स्टेट में स्कूल्स हैं ना उनके बीच कंपटीशन रखेंगे कि कौन सा ऐसा स्कूल है जो क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है। तो three school of the state and three school of the district identify कर दिया जाएगा किसके अंदर, श्रेष्ठ शिक्षा गुणवत्ता प्रोत्साहन योजना। अगर कंपटीशन रहेगा स्कूलों के बीच में, अगली बार क्या होगा, अगला स्कूल भी चाहेगा कि मेरी भी थोड़ी गुणवत्ता में बड़े परफॉर्मेंस, है ना। तो ये भी क्या है, सर्वे में नहीं है ये किसमें अब इसमें अगले साल आपको सर्वे मिल जाएगा। Quality improvement through I I T, है ना, स्वर्ण, अब इसमें स्वर्ण जयंती ज्ञानोदय क्लस्टर श्रेष्ठ विद्यालय पढ़ा था ना हमने, ये ज्ञानोदय श्रेष्ठ विद्यालय भी थे, और ये नंबर छोड़ दो, स्वर्ण जयंती उत्कृष्ट विद्यालय भी है, स्वर्ण जयंती उत्कृष्ट महाविद्यालय भी है। पिछले मैंने बजट में शायद तीन ही महाविद्यालय, अब कितने हैं यहाँ पे, दस महाविद्यालय। तो ये किसमें बात कर रहा है कि हमने I T sector को भी क्या करना है और थोड़ा प्रमोट करना है। मेधा प्रमोशन, अब मेधा प्रमोशन क्या है, नेशनल मिलिट्री कॉलेज स्कॉलरशिप पढ़ी थी ना हमने कि स्कॉलरशिप दी जाती है किसके लिए, सैनिक स्कूल वालों के लिए दी जाती है, उसको कितना कर दिया, दो हजार। और जिनके पेरेंट्स या फादर शहीदी हो गई है उनको कितना मिल जाएगा, पांच हजार पर मंथ। अब एक चीज और है, I R D P scheme, ये भी बन सकता है क्वेश्चन। I R D P जो स्कीम है ना, तो कम पढ़ते आ रहे हैं, उसको क्या नाम दे दिया है, मुख्यमंत्री विद्यार्थी कल्याण योजना। I R D P में देखो ना, आंगनबाड़ी पता ना, आंगनबाड़ी, अब तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी पॉलिसी तो आंगनबाड़ी कवर हो जाएगी, क्योंकि उसमें कौन से बच्चे जाते हैं, तीन चार साल के बच्चे जाते हैं। तो ये बोल रहा है कि जो I R D P scheme है उसको क्या बोल दिया, मुख्यमंत्री विद्यार्थी कल्याण योजना। और इसमें अब क्या कर दिया इन्होंने, स्कॉलरशिप अमाउंट पंद्रह सौ से दो हजार कर दिया है, तो इसको भी आप छोड़ दो, इतना ना करो आप, बस इसको देखो आप कि क्या इसका नाम रखा है। और उसके बाद है जी बाल प्रतिभा स्कॉलरशिप। अब बाल प्रतिभा स्कॉलरशिप यानी किस किस साल के बच्चों के लिए है, यह फोर्थ एंड फिफ्थ स्टैंडर्ड के लिए बाल प्रतिभा स्कॉलरशिप पांच सौ रुपए की दी जाएगी। मुख्यमंत्री शोध प्रोत्साहन योजना, शोध क्या होता है, रिसर्च।
है ना। और society at parent society and parent involvement, साल में तीन क्या होने चाहिए, पेरेंट्स एंड टीचर की meeting. Introduction of environment and nature, इसकी भी उन्होंने बात कर दिया है। और आयुष को भी क्या करना है साथ में, आयुष को अलाउ करना है कि आप जाके क्या कर दो, स्कूलों में क्या कर दो, प्लांट्स लगा लो। कौन से वाले plants, medicinal and plant and herbs. देखो मेडिसिनल प्लांट अभी तक हम कहाँ पढ़ते हैं, जंगलों में पढ़े ना, पर अब धीरे धीरे देखो अगर आप सर्वे पढ़ोगे तो बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट के लिए क्या है, गार्डन्स हो गए, बहुत सारी क्या हो गई, नर्सरी हो गई। और इस साल हमने पढ़े थे दो तीन दो तीन दो तीन जो प्लांट्स है उनको प्रमोट कर दिया। अब एक नई मुहिम क्या छेड़ दी इन्होंने कि जो स्कूल है ना, स्कूल उनका जो एरिया होता है वहां भी क्या लगा दो, प्लांट एंड जो मेडिसिनल प्लांट्स है। और देखो ना, अगर आपके लिए चार नंबर क्वेश्चन आता है ना, चार नंबर क्वेश्चन आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, सिलेबस में क्या लिखा है, हर्ब एंड मेडिसिनल प्लांट्स। अगर क्वेश्चन ये पूछ लिया कि इस टाइम सरकार क्या कर रही है, तो चार पॉइंट आपके पास पूरे पूरे है। और एक के लिए कौन काम कर रहा है, आयुर्वेदा वाला क्या कर रहा है, वो लगा रहा है क्या, गार्डन्स एंड नर्सरी। और उधर हॉर्टिकल्चर वाले क्या लगा रहे हैं, नए नए प्लांट्स को अलाउ कर रहे हैं, कहाँ पे, जो होता है ना एक्सीटू जिसको बोलते हैं हम, एक्सीटू लेवल पर ही होगा ना, जैसे हींग लगा दिया, ये दालचीनी लगा लिए, ये सारे क्या हो गए, वहां से लेके यहाँ लगाना स्टार्ट कर दिया। और साथ में क्या कर दिया, अब अगर आपको स्कीम भी अगर याद होगी कि हमें क्या बढ़ाना है, क्वालिटी एजुकेशन। अगर आपने महात्मा गांधी को सुना होगा ना, तो महात्मा गांधी ने हमेशा क्या बात करी है, एजुकेशन का मतलब पढ़ाई तो नहीं है। तो महात्मा गांधी ने क्या बोला है, एजुकेशन के साथ साथ, पढ़ाई के साथ साथ आपके हाथों से भी काम होने चाहिए, वोकेशनल एजुकेशन होनी चाहिए, अर्निंग विद लर्निंग होनी चाहिए, है ना। और महात्मा गांधी का एक कौन सी स्कीम थी महात्मा गांधी की, महात्मा गांधी की एक स्कीम थी ना, सर्वोदय ना, कोई और देख लेना आप, इतने महात्मा गांधी के सारी कलेक्शन है उस पे रख के, तो महात्मा गांधी ने सारी ऐसी ऐसी बातें करी है कि क्या करना चाहिए, एजुकेशन क्या बनाना है, थोड़ा सा वोकेशनल। तो अब देखो ना, क्वालिटी एजुकेशन का मतलब यहाँ अकेले नहीं है कि आपने सिर्फ पढ़ाना ही है बच्चों को। तो अब इसके अंदर देखो ना आप, तो क्या क्या चीजें मिल रही है हमें, अगर आप देखोगे, क्योंकि एजुकेशन, चाइल्ड राइट्स सारे आपके सिलेबस के पार्ट है। तो एक तो क्या करिए हमारी state three to six year के बच्चों के लिए school, national education policy, hybrid school हो गया। और स्कूल में क्या कर दिया, कंपटीशन बना दिया, किसके द्वारा, श्रेष्ठ शिक्षा गुणवत्ता प्रोत्साहन योजना, और उसके बाद I T के लिए बात बात कर दी, है ना। स्वर्ण जयंती ज्ञानोदय क्लस्टर श्रेष्ठ विद्यालय की बात कर दी, और साथ में क्या कर दिया, मेधा प्रोत्साहन। मेधा क्या होता है, जो बच्चे टैलेंटेड होता है ना उनको हमेशा क्या करना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए कि आप कर सकते हो। तो इसमें क्या कर दिया इन्होंने, नेशनल मिलिट्री कॉलेज में कोई जा रहा है, सैनिक स्कूल में जा रहा है, और जो किसी मार्टर का बेटा है, I R D P को किसमें बना दिया, मुख्यमंत्री विद्यार्थी कल्याण योजना, है ना। और बाल प्रतिभा स्कॉलरशिप, छोटे छोटे बच्चों को पहले से उनके अंदर डाल दिया कि आप आप भी स्कॉलरशिप जीत सकते हो। इसके लिए फोर्थ एंड फिफ्थ स्टैंडर्ड में। मुख्यमंत्री शोध प्रोत्साहन, रिसर्च करना भी जरूरी है कि क्या नया चल रहा है, है ना। हम देखते हैं ना, एक बात होता है ना, एजुकेशन में ना रिसर्च करना बड़ा जरूरी है, बहुत जरूरी है। जैसे भी बता रहा हूँ मैं आपको ना, अस्सी परसेंट जो होता है ना, क्या बोलते हैं अपना ब्रेन होता है, छोटी एज में डेवलप होता है ना। अगर आप साइकोलॉजी तो यही बोलते हैं कि आदमी की जो पर्सनैलिटी है वो तो बनती दस साल तक है, है ना। अगर आपने पढ़ा होगा, सुना है सिगमंड फ्रायड नाम, सिगमंड फ्रायड, है ना, तो उन्होंने तो बड़ी बड़ी बातें बोली है दस साल तक। तो अब देखो ना, अब क्या होता है ना कि रिसर्च करना बड़ा जरूरी है। जैसे आज के आज की डेट से देखोगे ना आप, जैसे अगर मैं बात करूँ ना, जैसे मान लो कोई भी बच्चों को लेकर बात है, एक पेंडुलम होता है ना, ये यहाँ पे, एक यहाँ पे, दोनों एक्सट्रीम है, एक हो सकता है मिडल में। अब अगर आप कुछ सालों का पहले का देखोगे ना बच्चों का हिसाब, उसमें हमेशा किस पे फोकस किया गया है, डिसिप्लिन पे। तो उस इस वायर को कहाँ खींच के लाया है, यहाँ पे। तो उस टाइम सीधा था कि जो भी डिसाइड करना है किसने करना है, पेरेंट्स ने करना है। अब आज की डेट से क्या हो गया, अगर आज की डेट से देखोगे ना आप, टेंथ वाला बच्चा भी क्या बोल रहा है कि मैं ना मेंटल ट्रॉमा से गुजर रहा हूँ, मेरी मेंटल हेल्थ अच्छी नहीं है। अगर आज से बीस साल पहले बोलता ना कोई बच्चा अपने माँ बाप मेरी मेंटल हेल्थ अच्छी नहीं है, क्योंकि आप मेरे को जो बोल रहे हो ना उधर जा स्कूल, कि मुझे मेरे मेरा इससे मेंटल हेल्थ पर प्रेशर पड़ रहा है, तो दो लगा दो उसको सीधा ही। समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ बात? ये ना एक दौर है, अगर आप समझोगे ना इस चीज को ना, ये हमेशा होता क्या है, पेंडुलम कभी इधर खींचता है और कभी इधर आता है, और हमेशा कहाँ रखने की कोशिश की जाती है इसको, इस पे। और इस टाइम पेंडुलम कहाँ पहुंच चुका है, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे है ना। और अब देखो ना, जो पेरेंट्स है ना, पेरेंट्स वो हमेशा बच्चे के किस पे ध्यान दे रहे ज्यादा, मेंटल हेल्थ पे। उनको फिजिकल एक्टिविटी करवा रहे हैं और उनको बोल रहे हैं कि नहीं ऐसा एनवायरनमेंट नहीं देना, वैसा देना है, और उनको कुछ जिंदगी के लिए कुछ चीजें सिखा रहे हैं, है ना, ताकि वो आगे कुछ कर पाए जिंदगी में। और पहले किस पे सारा फोकस था, इसके ऊपर।
समझ रहे बात को क्या? तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जो भी होता है ना, रिसर्च करना बड़ा जरूरी होता है। अब रिसर्च में क्या होगा देखो, अगली बारी क्या होगा देखना, कुछ सालों के बाद फिर घूम जाएगा इधर कोई, फिर आना पड़ेगा इधर ही। अगर एक लेवल पे यहाँ तक एक्सट्रीम चला गया ना, तो अगर हर एक आदमी इतना इतना फ्री हो गया तो मेंटल प्रॉब्लम तो आनी है। अगर इंसान को इतनी फ्रीडम मिल गई एक हिसाब से, कुछ भी करना है उसने, सोशल मीडिया में तो ऐसे ही भरमार पड़ी हुई है, तो कहाँ से प्रॉब्लम। अब क्या करना पड़ेगा फिर से, डिसिप्लिन। तो इसलिए क्या है कि रिसर्च के ऊपर अभी, और अगर हम पढ़ते हैं ना कि आदमी की आदमी एक आ, किस तरह से इवोल्यूशन हुआ है इंसान का, यही तो चीजें हुई है है ना। अब देखो ना, अगर वैसे मैं बताऊं आपको ना, अगर मान लो जैसे बुद्धा जब था, तो बुद्धा के टाइम डिसिप्लिन तो था लाइफ में, तो उन्होंने क्या बातें की कि भाई इंद्रियों को कंट्रोल करो, और एंड में क्या बोला सभी ने, ब्रह्मचार्य अपनाओ। क्योंकि एंटरटेनमेंट का, डोपामीन को रिलीज करने का ये क्या था, एक ही तरीका था, फिजिकल एक्टिविटी, फिजिकल इंटरकोर्स। तो उस टाइम ना बड़ा लिमिटेड था ये सोर्स। आज की डेट से क्या है, सोर्सेज क्या हो गया है, बढ़ गए। अगर आज होता ना विवेकानंद कई बार यही बोलता कि सोशल मीडिया को कंट्रोल करो, हो सकता है ना ऐसा भी, क्योंकि अभी क्या हो गया ना, लोगों के जो तरीके हैं वो ज्यादा हो गया। देखो बॉडी में क्या होता है, अगर हम साइकोलॉजी के हिसाब से पढ़ते हैं, होता ना एक हार्मोन होता है डोपामीन, क्या किस किस कैसे आप रिलीज करते हो, किस लेवल पे करते हो, कौन सा तरीका है, या बुक पढ़ के या वीडियो देख के या किस करके। अभी तो नंबर ऑफ चीजें है ना, पहले जमाने में क्या होगा, बड़ी लिमिटेड थी, सारी रिसर्च इस पे होती गई फिर, है ना, कामासूत्र तक बना दी। आज की डेट से क्या है, नंबर बढ़ गए अब। तो अब सारी बातें अभी करते हुए ऐसी बातें किससे बचाने को कोशिश की जाती है, ड्रग्स से बचो, है ना, इतनी बड़ी बड़ी पार्टियों से बचो, सोशल मीडिया से बचो, नंबर बढ़ गया ना। तो इसीलिए बता रहा हूँ कि अब क्या है, रिसर्च का थोड़ा सा काम बढ़ता है किस पे, एजुकेशन में, है ना, थोड़ी लोगों को सेंसिटिव कर देना इन्वायरमेंट के प्रति, सोसाइटी के प्रति, पेरेंट्स के प्रति, है ना। तो ये चीज हमेशा चलती आ रही है। क्लियर है बात? तो अब मैं बता रहा हूँ, इसीलिए बता रहा हूँ कि introduction of environment and nature, इसको जरूरी है रखना लाइन पे। सोसाइटी एंड पेरेंट इन्वॉल्वमेंट, अब टीचर के साथ जरूरी नहीं बच्चे को बिठाओ, किसको बिठाएंगे, पेरेंट्स को भी। मुख्यमंत्री शोध प्रोत्साहन, क्या करो टाइम टू टाइम रिसर्च। और बाल प्रतिभा स्कॉलरशिप योजना, उनको और लेके आओ बाहर की, भाई बाहर भी कुछ है, स्पोर्ट्स है, ये है, एक्टिविटी है ना। तो और देखो ना, तो धीरे धीरे क्या होकर एक्टिविटी जो स्पोर्ट्स की भी वो भी कम होते जा रही है। अब देखना धीरे धीरे पेरेंट्स और इसी तरफ जाने लगे, किसमें, स्पोर्ट्स कराओ।
तो ये सारा क्या है। और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी बन रही है कहाँ पे, मंडी में। आ, एक चीज क्या बताता मैं थे, आयुष को क्या बोल दिया कि आप आगे क्या कर दो, स्कूलों में क्या लगाओ, प्लांट्स। और हम ना हमेशा महात्मा गांधी को विजनरी क्यों बोलते हैं इतना, इसीलिए बोलता है। महात्मा गांधी ने जो बातें बोली है ना उस जमाने में बोली है, और आज वो सारी क्या हो रही है, प्रैक्टिकल हो रही है। अब जब महात्मा गांधी थे तब उस टाइम थोड़ी नहीं पता कि इन्वायरमेंट इतने खतरनाक इसमें पहुंच जाएगा। उन्होंने क्या बोला है, मतलब enough for need but not for greed. तो भले उस टाइम बराबर हुआ होगा, आज तो चीज क्लियर दिखती है कि नीड के लिए तो बतेरा सारा है, पर किसके लिए नहीं है, ग्रीड के लिए, है ना। एक परसेंट इंडियन पॉपुलेशन तेईस परसेंट क्या ओन करती है, जो रिसोर्सेज है। एक परसेंट पॉपुलेशन के पास कितनी है, करीब करीब तेईस परसेंट, ठीक है ना। चलो जी, तो अब ये महात्मा गांधी की जो बातें है तो वो थोड़ी थोड़ी अभी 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 आती है सामने। नेक्स्ट है जी technical education and skill development, four government industrial training institute बन गया जी नए। और ये भी नाम रखना याद, कहाँ बने हैं और किधर बने हैं। तो नेम एक है आ, क्या है, लदाघाट एंड श्री नैना देवी जी, कहाँ पे ये, बिलासपुर। और कटौला मंडी में, और दरथीधार एंड बेचार का भाग ये कहाँ पे है, सिरमौर में। तो आपको ये नाम याद रखने पड़ेंगे तीनों नाम। उसके बाद है दी कौशल आपके द्वार। कौशल आपके द्वार पता है क्या, उन लोगों को कुछ ट्रेनिंग देना जिसको जैसे प्लम्बर हो गया, वेल्डिंग वाले हो गया, इलेक्ट्रिक रिपेयर हो गया, तो उनको ट्रेनिंग देना है। उसके बाद यदि हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, अब यहाँ पे ना ये क्वेश्चन बनता है प्री के लिए, जैसे आयुष्मान भारत है, हिमाचल में कौन सी होती है, हिमकेयर। अब एक कार्ड की वैलिडिटी पहले एक साल थी, अब कितनी कर दिया है, तीन साल। और मुख्यमंत्री मोबाइल क्लिनिक जो जाते हैं घर घर तक जाएंगे। और नेर चौक मेडिकल कॉलेज में क्या बन गया, एक लैक्टेशन मैनेजमेंट सेंटर, जहाँ पे डोनेट कर सकती है वुमेन जो अपना मिल्क होता है। और medical primary health centre and age health block, इसको देख लेना। और अब ये ये वाला जो ये ये रखना याद कि हेल्थ के लिए इस बार कितना पैसा दिया है, दो हजार सात सौ बावन करोड़, नजर मार लेना पेपर का टाइम। और पेट्रोलियम प्रोडक्शन एंड पावर, अब इसमें क्या है, जीरो बिलिंग किसके लिए, ये भी क्वेश्चन बनेगा प्री में, जिसको कितना ही है, साठ यूनिट से कम खर्च कर रहा है, और जो साठ से एक सौ पच्चीस यूनिट कर रहा है उसको कितना मिलेगा, एक रुपये। और जो आ, उसके लिए एग्रीकल्चर के लिए करता है उसको कितना मिलेगा, पच्चीस पैसे, कितना है, तीस पैसे। मुख्यमंत्री रोशनी योजना, क्वेश्चन सीधा आएगा, मुख्यमंत्री रोशनी योजना में क्या है, फ्री इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, बिजली नहीं है फ्री, क्या दिया जाएगा उसको, कनेक्शन, उसे घर तक तार जोड़ दी जाएगी, एक बल्ब लगाया जाएगा। Recently allowed power policy emphasize किसमें करता है, ग्रीन एनर्जी स्टेट। अब ये भी याद रखना बात, जो हमारी पावर पॉलिसी है ना वो कब तक हमें बनाना चाहते हैं ग्रीन एनर्जी, दो हज़ार तेईस तक।
और इस बजट के लिए हमने बोला है कि हमने एक हज़ार मेगावाट ग्रीन एनर्जी प्रोड्यूस करनी है इस साल के लिए, एक हज़ार मेगावाट। और न्यू हाइडल प्रोजेक्ट बनने कहाँ पे पढ़े थे ना हमने, साई कोठी, दे कोठी, साई कोठी टू और हेल। और ये कौन हेल्प कर रहा है यहाँ पे, जर्मनी का जो एक डेवलपमेंट बैंक है के एफ डब्ल्यू। और फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी कहाँ कर रही है, ये भी ये भी चंबा में ही है, छंजू एंड दियोथल छंजू। अब अब देखो स्पीति में क्या हो रहा है, improve availability of the quality of electricity. Spiti में किसके ऊपर बात की जा रही है, solar energy connection India limited के साथ दो मेगावाट कैपेसिटी का सोलर पावर प्लांट लगना है। एक लगना है वन मेगावाट आवर्स, ये किलोवाट होता है ना, जैसे वन मेगावाट our हुआ शायद हजार किलोवाट होता है। और ये बैटरी स्टोरेज लगने कहाँ पे, काजा में, ठीक है जी। तो ये काजा में सनलाइट तो होती है यहाँ पे, तो यहाँ पे दो चीजें हो रही है। एक तो क्या बन रहा है, सोलर एनर्जी कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ मिलके दो मेगावाट का क्या लग रहा है। अब देखो अभी अभी तक हमने दो पढ़े हैं ना जो लगे हुए हैं सर्वे में, कहाँ पे है, और एक नैना देवी में, दो है ना। अब तीसरा कहाँ पे हो जाएगा, हाँ काजा में। और साथ में क्या लग रहा है यहाँ पे, बैटरी स्टोरेज सिस्टम। और ग्रीन एनर्जी के लिए जो सब्सिडी दी जाती है पर किलोवाट कितनी, छह हजार, पहले चार हजार थी। अगर कोई आदमी अपने घर में लगाता ना सोलर एनर्जी, तो उसको सब्सिडी कितनी दे रही सरकार, एक किलोवाट पैदा करने के लिए चार हजार, अब कितनी देगी, छह हजार। नेक्स्ट है जी जल शक्ति, जल जीवन मिशन। अब जल जीवन मिशन का मुद्दा क्या है, दो हज़ार बाईस तक गांव गांव में क्या पहुंचाना, घर घर तक नल का पहुंचाना। और कोल डैम, कोल डैम पता ना कहाँ पे है, बिलासपुर में, बिलासपुर में ही है ना, हमीरपुर में, हाँ। वैसे वैसे ना उसके अंदर चार उसके आता है डिस्ट्रिक्ट का, बिलासपुर का आता है, मंडी, हाँ मंडी का आता है, और सोलन दालाघाट वाला एरिया, और शिमला। चार चार का लैंड फॉल करती है इसके अंदर। और एक इसको पानी पिलाएगा एम्स बिलासपुर। एंड ये भी याद रखना, हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ पे, बंदला हिल में, नया खुला है अभी हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज, क्योंकि सर्वे में मैंने नहीं पढ़ा इस बार, तो यहाँ पे है बंदला हिल में, वहाँ पे बिलासपुर। और दो हजार सात सौ बहत्तर रुपये फिर से किसके लिए, जल शक्ति के लिए। रोड एंड ब्रिज, अब रोड एंड ब्रिज का फिगर आप खुद देख लेना, उनतालीस हजार है, इसको मैं नहीं देखूंगा। वो प्रधानमंत्री पंद्रह सौ किसके अंदर मिलेगा, प्रधानमंत्री सड़क योजना। और ये देख लेना नंबर कितना पीडब्ल्यू देखता है, कितना क्या देखता है। अभी एक ही है ये ये है जियो सिंथेटिक मटेरियल टेक्निक, सुना आपने क्या होता है, पॉलीमर होता है ना, पॉलीमर जो बनता है, अब ये क्या बोल रहे हैं कि जैसे वो देखो सड़क जब मेटलिंग करते हैं क्या करते हैं, सबसे पहले पत्थर डालते हैं, रोड़े जिसको बोलते हैं, उसके ऊपर क्या डालते हैं, जो तारकोल टाइप होता है। बट वो तारकोल क्या होता है, उखड़ जाता है। अगर ऐसा कर दिया जाए, इसके उधर इसके उधर इसके ऊपर क्या डाला जाए, प्लास्टिक डाला जाए। प्लास्टिक डालेंगे तो क्या होगा, इसके दो फायदे हो जाएंगे, एक तो ये जल्दी उखड़ेगा नहीं, दूसरा जो पानी भी होगा ना इसमें से निकल जाएगा। तो अब इसकी जो ड्यूरेबिलिटी है, जो टायरिंग होती है ना, जो मेटलिंग होती है रोड की, उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ाने के लिए क्या करे इसका सरकार, जियो सिंथेटिक मटेरियल टेक्निक। और कहीं कहीं क्या लगा रही है, जो होता है ना हमारा वेस्ट होता है उसको भी यूज करता है, है ना, वेस्ट यूज कर दिया, प्लास्टिक वगैरह, जियो जियो सिंथेटिक। तो ये आपके लिए मेंस के लिए शब्द बनता है जियो जियो सिंथेटिक मटेरियल टेक्निक। अच्छा एक चीज और है, ये भी क्वेश्चन बन जाता है। अब आपने देखा होगा हिमाचल में ना हर बारी क्या होती है, स्किड हो जाती है गाड़ी सर्दियों में, होती है ना, पीछे वाला पार्ट आगे चल जाता है, आगे वाला पीछे आ जाता है। तो उसके लिए क्या डालेगा, कैल्शियम क्लोराइड ब्राइन, ये यूज करेंगे। ये भी क्वेश्चन बनता है कि अगर हमने गाड़ी को स्किड होने से बचना बचाना है बर्फ में, है ना, कई बार नमक भी डालते हैं क्या, और क्या करते हैं उसके लिए, और देखो ना चेन बांधते हैं कई बार, है ना, तो ठीक है। तो अब ये भी पहले डाल दो उसके ऊपर, तो क्या हो जाएगा, इससे बच जाएगा। और रोड एंड ब्रिज के लिए देख लेना, याद रखना कितना अमाउंट गया है। इंडस्ट्री एंड प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना पैंतीस परसेंट तो सभी वुमेन के लिए, अगर अलग से ले रही है कोई कौन एस सी एस टी उसके लिए कितना है, तीस परसेंट सब्सिडी। मेरे को समझ नहीं आया, सभी के लिए पैंतीस है और एस सी एस टी के लिए कितनी है, तीस है। और प्रोवाइड डुअल प्लॉट मुख्यमंत्री स्वावलंबन पार्क, और लोगों को जो काम करवाया जाएगा उसको क्या बोल दिया, अपने एक पार्क बनाओ, मुख्यमंत्री स्वावलंबन पार्क, और ये कहाँ बन रहा है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। तो ये भी क्वेश्चन बनेगा, मुख्यमंत्री स्कीम तो है पर मुख्यमंत्री स्वावलंबन पार्क कहाँ पे है, कांगड़ा में। और इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट पॉलिसी को अब तक कब तक कंटिन्यू करना है इसको, दो हज़ार पच्चीस तक। अब याद रखो जब तक आप एंड तक बाईस तेईस चौबीस पच्चीस तक भी जाओगे पेपर में तो एक ही पॉलिसी पढ़नी पड़ेगी आप, कौन सी, दो हज़ार उन्नीस वाली, ठीक है ना। अब जो नई पॉलिसी आएगी कब आएगी, दो हज़ार पच्चीस में आएगी, और भगवान करे आप उस टाइम पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने वाला में से हो, ठीक है जी। मेडिकल डिवाइस पार्क कहाँ बन रहा है, ये भी याद रखना, मेडिकल डिवाइस पार्क बन रहा है कहाँ पे, नालागढ़। और ट्रांसपोर्ट में आ रही है जी पचास इलेक्ट्रिक बसेस स्मार्ट। हाँ, इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी कब की है, दो हज़ार इक्कीस के। और electric vehicle manufact E V component manufacturing park भी बन रहा है।
टूरिज्म। अब ये क्वेश्चन देखना है आज, एशियन डेवलपमेंट बैंक, क्योंकि मैं इसलिए बता रहा हूँ ऐसे क्वेश्चन, एक जब मैं बता रहा हूँ जब मेरा इंटरव्यू था तो मेरे से इंटरव्यू क्वेश्चन पूछा था डायरेक्टली, इस साल एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कितना पैसा दिया है। उस टाइम मेरे को याद अभी तक ग्यारह ग्यारह सौ करोड़ था उस टाइम, ठीक है ना। अब कितना है, दो हजार नौ सौ पचानवे crore for the development of tourism infra in the state. और जिसमें से पचास करोड़ किसमें जाएगा, नहीं राहें नहीं मंजिल एंड शिवधाम का बनेगा मंडी में। और लारजी तातापानी किसके लिए, वाटर स्पोर्ट्स के लिए। बीड़ बिलिंग किसके लिए, पैराग्लाइडिंग वैसे चांसल किसके लिए, पैराग्लाइडिंग के लिए, और जैसे स्कीइंग के लिए है ना, पर इसमें पैराग्लाइडिंग लिखा है। अब और क्या करेगी सरकार इसके साथ, इस पैसे से प्रमोशन ऑफ कारवन टूरिज्म। ये ये कारवन टूरिज्म क्या होता है, वैन होती है ना, वैन, जैसे वो वैन लगेगी कहीं जगह पे, उसी वैन पे जाके इंसान क्या करता है, स्टे कर लेता है, है ना। तो सारा उसमें सोने का, अपना खाना बनाने का सब कुछ वहीं होगा। तो हो सकता है कहीं पे, देखो आजकल इको टूरिज्म की बात करते हैं ना हम, तो इको टूरिज्म में के लिए क्या करना पड़ेगा मैं, कि वहां पे हम कुछ कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते, कच्ची कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी ना। और ये कार्बन वैन में क्या होगा, सिर्फ वहां गाड़ी ले जाओ और उस गाड़ी के अंदर एक किचन बनेगी, एक टॉयलेट बनेगा और दो छोटे छोटे रूम बन जाएंगे, और गाड़ी के अंदर ही अपना पढ़ते रहो और जो भी करना है। लिंकिंग एडिशनल कात खुन्नी स्टाइल, कात खुन्नी स्टाइल समझ पता ना क्या क्या होता है कात खुन्नी स्टाइल, है ना। कात खुन्नी स्टाइल क्या होती है, लेयर्स बनती है ना, ये देखो दिख रहा है आपको यहाँ, ये है ना कात खुन्नी। तो क्या है, ये कोने दिख रहा है, कोने, कोने में क्या मिल रहा है, वुड, वुड मतलब काठ, काठ क्या बन रही है, कोना, और पत्थर कहाँ बना रहे हैं, बीच में। देखो पहली लेयर किसकी बनी, वुड की, और ये वुड कहाँ जाएगा, कोने तक। उसके बाद उसके ऊपर कौन सा वुड आएगा, दूसरी दीवार का, फिर फिर इधर। अब जो बीच वाला स्पेस है ना वो किससे फिलअप होगा, पत्थर से। तो दो लेयर बन गए ना, पहली लेयर किसकी, वुड की, और दूसरी किसकी, पत्थर की। और जो बीच बीच में गैप बनेगा उसमें छोटे छोटे पत्थर डालेंगे। अब इसको काठ कुनी क्या बोला, काठ मतलब पत्थर, कोना मतलब कुनी मतलब कोना। तो ये स्टाइल है काठ कुनी वाला। तो Kath Kunni style architecture site various tourist circuit, इसको बनाना है। और linking art gallery of Kangra tourism के साथ इसको लिंक कर दो, काठ कुनी स्टाइल को लिंक कर दो। Historical heritage development, historical forts को डेवलप कर दो, और माउंटेन बाइकिंग ट्रैक कर दो। तो ये सारी बात हुई है टूरिज्म को लेकर। नेक्स्ट है forest conservation and forest based livelihood.
अब देखो अभी क्या बोल रहा है कि पंद्रह हजार हेक्टेयर दो हज़ार बाईस तक क्या करना है, हमने नई प्लांटेशन करनी है, जिससे क्या होगा हमारा पूरा जो हमने रखा टारगेट क्या, तीस परसेंट फॉरेस्ट कवर का दो हज़ार तीस तक के लिए, और दो हज़ार तीस में किसके अंदर रखा हुआ है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। ये भी बनता है प्रीमियम क्वेश्चन। तो नए बजट में कितना टारगेट रखा हुआ है, फिफ्टीन थाउजेंड करोड़, और जो कि क्या पूरा करेगा, तीस परसेंट ऑफ जो जो फॉरेस्ट का जो टारगेट है दो हज़ार तीस तक के लिए। अच्छा एक चीज और करी इन्होंने, जो चीड़ फॉरेस्ट होता है ना, चीड़ फॉरेस्ट, उसकी ना इकोनॉमिक वैल्यू थोड़ी सी कम होती है, क्योंकि उसका तो सिर्फ वुड ही काम आता है तो बड़ा महंगा होता है और उसको काटना अलाउ नहीं है। अब ये क्या बोल रहा है कि ब्रॉड लीफ वाले स्पीशीज लगाओ, ब्रॉड लीफ वाले स्पीशीज लगाओ, उससे क्या होगा, थोड़ी उसकी वैल्यू बढ़ेगी और थोड़ा फॉरेस्ट से भी, फायर से भी ये बच जाएगा। अब आपको याद है थ्री एक्सटर्नली एडेड प्रोजेक्ट, याद है तीन, एक है जिक्का द्वारा, एक है वर्ल्ड बैंक द्वारा, एक है किसके द्वारा, है ना, जर्मनी वाला। तो एक किसके लिए था, इकोसिस्टम के लिए पूरा ही, है ना। दूसरा किसके लिए था, उस एरिया में रहने वाली कौन, लोगों की लाइवलीहुड। और तीसरा क्या था, उस एरिया में रेन फेड एरिया में क्या पैदा करना है, एग्रीकल्चर। तो उसकी आगे कुछ बातें की है, इसको आप छोड़ भी सकते हो, कितनी कितनी पंचायत किसके अंदर ला रही है ना, तो आप छोड़ सकते हो क्योंकि ये ज्यादा याद नहीं रह सकता। अब नेक्स्ट है एक सौ पचास वाटर रिचार्ज जोन, कहाँ बना रहे हैं, कांगड़ा एंड चंबा में। उसी स्कीम के अंदर एक सौ पचास water recharge zone Chamba and Kangra में। आ, लंटाना सुना है, लंटाना ग्रास, ग्रास है ना ये ये पता कैसा ग्रास है, अगर आपने देखो ना, जो खेत होता है ना जहाँ घास लगती है, अगर इसका थोड़ा सा बीज आ जाए तो वो एक डंडे वाला घास होता है, डंडा होता है सिर्फ, उस ऊपर क्या लगता है इसमें, फूल, व्हाइट कलर का या येलो कलर के, दो कलर होते हैं इसके। तो इसका क्या है कि ये ना एक एग्जॉटिक समझ लो, ये वीड है अपने आप में। ये ये क्या करता है, वहां पे जो दूसरी ग्रास होती है ना उसको रिप्लेस कर देता है और उस लैंड को ड्राई कर देता है और बायोडाइवर्सिटी को भी लॉस कर देता है। तो उससे क्या तरीका है, कट रूट स्टॉक, इसको जड़ से क्या कर दो, हटा दो। इन्वायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज, एक बात बताओ, ट्वेंटी सिक्स कोप कहाँ पर हुई है ये, ग्लासगो में। और प्रधानमंत्री ने क्या बोला है, क्या ये मंत्र ऑफ पंचामृत, क्या मतलब है इसका, कि उसने बोला है कि जो क्लाइमेट चेंज है ना उसको रोकने के लिए मैं क्या देता हूँ, पांच आपको तरीके बताता हूँ, उस पर हमें काम करना है। जिनमें से जो सबसे बड़ा तरीका है वो क्या है, आपको पता है ना, जो जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ है, पेरिस एग्रीमेंट के अंदर हमने देखा कि देखो है किसका है, U N F triple C इसका है। और पेरिस एग्रीमेंट क्या थी, इक्कीसवीं कोप कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी I N D C, intended nationally determined contribution, I N D C, C D नहीं, I N D C. अब इस I N D C में सबसे अल्टीमेट गोल क्या है? ट्वेंटी अल्टीमेट गोल है नेट जीरो। सुना है आपने शब्द? अल्टीमेट गोल क्या है? Net zero. देखो और भी बड़े सारे गोल है, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाना है, और जो हमारी अर्थ की जो टेम्परेचर बढ़ रही है उसको नहीं जा, जाने देना दो डिग्री सेल्सियस ऊपर, और अचीव करना है एक डिग्री वन पॉइंट फाइव तक, है ना। और कार्बन सिंक बढ़ाना है, ऐसी बतेरी सारी चीजें हैं जिसमें जो अल्टीमेट गोल है ना लास्ट, वो कितना है? Net zero. Net zero का मतलब क्या है कि हम जीरो परसेंट क्या करेंगे, कार्बन का एमिशन करेंगे। तो इस आ, इस इसमें सबमिट में ट्वेंटी सिक्स कोप में तो हमारे पी एम ने कितना कब कब तक का टारगेट रखा है नेट जीरो का? आ, दो दो हजार सत्तर का, और यू एस ए कब का है? दो हजार पचास का। तो अब इसमें ना ये आपको मेंस के लिए क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन बनता है, सीधा क्वेश्चन है ये कि I N D C क्या है and what steps has been taken by India to improve its I N D C. अब जो अपने I N D C को और ज्यादा बेहतर करने के लिए किस पे चलेगा इंडिया? पंचतत्रा मंत्रा पंचामृत, ठीक है ना। अब इसको अब नेट पे सर्च कर लेना, पांच इसके है और पांच वैसे एक मैंने बता दिया। देखो वैसे तो क्या क्या है, एक तो रिन्यूएबल एनर्जी बढ़ानी है, पहले चालीस परसेंट थी दो हज़ार तीस तक, टोटल एनर्जी का चालीस परसेंट क्या होना चाहिए रिन्यूएबल, अब कितना कर दिया उसको पचास। और दूसरा क्या था, रिन्यूएबल एनर्जी बढ़ानी कितनी है, पहले थी सौ गीगावाट, फिर करे तीन सौ गीगावाट, अब कितनी है पाँच सौ गीगावाट, है ना। ऐसे ऐसे कुछ टारगेट है, तो पांच टारगेट है। तो अब हिमाचल इससे भी आगे बढ़ा हुआ है, हिमाचल इंडिया से बेहतर करना चाहता है, hundred percent of its energy requirement met through the renewable energy. तो हिमाचल क्या बोलता है, हमने तो बहुत जल्द इसको अचीव करना है कि हमारी जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट है सौ परसेंट मिलनी चाहिए इससे, ग्रीन एनर्जी से। और green mobility, Shimla Solan highway, अभी पता क्या बोल रहे हैं, शिमला सोलन हाईवे पे जो सड़क गाड़ियां चलेगी ना, वैसे तो और गाड़ी में चलेगी, पर ज्यादा ध्यान किस पे दिया जाएगा, जो ऐसे व्हीकल है जो ग्रीनरी को ध्यान में रख के चलते हैं ना, ग्रीन एनर्जी को ध्यान रख के चलते हैं। और रास्ते में क्या मिलेगा इनको, charging station and e battery replacement, rain water harvesting को किस साथ है, जर्मनी की जो जी I Z institute है। और लोकल प्रोडक्ट को क्या करना है हमने, और ज्यादा किस तरफ ले जाना है, geographical indication act of nineteen ninety nine. और रेड राइस पता है ना आपको, किन्नौरी एप्पल, और क्या है सेपू बड़ी कहाँ की है, धाम मिलती है ना, मोदी ने उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया। हिमाचली कैप सिरमौरी लोहिया, सिरमौरी लोहिया तो इसको तो बड़ी प्रमोशन मिल जा रही है। हिमाचली धाम, थाची क्या होती है? मेटल क्राफ्ट होती है, थाची मंडी होती है मेटल क्राफ्ट। और musical instrument and jewellery of Kinnaur. अब है जी new regional office of Himachal Pradesh, pollution control board. दो पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है हिमाचल के, एक बना है कहाँ पे मंडी में और एक बना है कहाँ पे ऊना में। ये भी क्वेश्चन बनेगा। उसके बाद है डिजिटलाइजेशन, और एक स्कीम है गरुड़ स्कीम। अब गरुड़ स्कीम पता है किसके लिए है? Governance and reform using drones. Drone को यूज करने के लिए इसके कितने पिलर है? फोर पिलर, चार पिलर है। Drone eleven enabled governance, drone Mahotsav and Mela, enabling framework for promoting drones and drone flying training school. Flying training school से आपने फ्लाई करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है ना। फोर फ्लाइंग स्कूल कहाँ, चार फ्लाइंग स्कूल बनना है, ये पता कहाँ बनना है। और एक है ऑल बेनिफिशरी इन आबादी दे एरिया। आबादी सुना आपने? आबादी एरिया, आबादी एरिया पता क्या होता है ना? देखो पहले जो लोगों ने घर बनाया ना, घर बनाया उसको ना, जैसे हम देखते हैं ना, आप आप देखोगे जैसे घरों के कुछ नंबर होते हैं उसके, आपके लैंड होता है, नंबर होता है ना, कि जैसे प्लॉट नंबर होता है, तो जो घर होता है ना घर, उसके नंबर नहीं होते, वो किस में आता है? आबादी। आबादी मतलब यहाँ पे क्या बैठ रही है? पॉपुलेशन। अब जो आबादी वाला जो एरिया होता है, जैसे आजकल पता है क्या दिक्कत होती है, जैसे मान लो इंश्योरेंस जो कराता है ना अपने घर की, अगर उसको इंश्योरेंस करवाने घर की, तो वो घर तो जो उसकी लैंड है उसके मालिक तो पूरा गांव ही है। अब उसे थोड़ी प्रॉब्लम आती है। अब सरकार क्या बोलती है कि एक काम करो, जो जिसका एरिया है ना उसको भी क्या कर दो प्रॉपर, जैसे खेत एक नंबर होता है ना वैसे नंबर दे दो। तो अब इसमें क्या हो जाएगा, उसकी पर्सनल ओनरशिप आएगी किसके ऊपर, जो गांव में लैंड होती है ना, लैंड उसके ऊपर इन्होंने बना रखा होता है घर, पुराने जमाने के घर बनाते हैं उसको आबादी बोलते हैं। खासकर गांव जितने बसे हुए हैं ना वैसे बसे हुए हैं आबादी पे, ठीक है ना। तो उसको क्या बोल दिया है, आबादी beneficiary in the आबादी area will be confirmed with the land ownership. उनको क्या मिल जाएगा, स्वामित्व। अब उनकी मर्जी अपना घर बेचना है, उसकी इंश्योरेंस करवाना है, जो मर्जी करवाना है। और ई डिस्ट्रिक्ट पोर्टल बना दिया है, ये तो हम पढ़ ही रहे। और डिजिटल लाइब्रेरी की बात करिए, एक है ई रूपी सर्विस, ये बड़ा एडवांस वर्जन है कि इसका अभी अभी तक हम पढ़े ना, कोई स्कीम पढ़ी हमने, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। अब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर में क्या होता है, आपके अकाउंट में सीधा पैसा आता है। अब सरकार पता क्या बोलती है, जैसे मान लो किसी को मिड डे मील स्कीम है, अब उसको घर में खाना छोड़ो, स्कॉलरशिप है, अब मेरे को पंद्रह सौ रुपए की स्कॉलरशिप लगनी है, ठीक है ना। अब पहले क्या था, सीधा पैसा एक तरीके तो कि आपके अकाउंट में क्या आ गया, मनी आ गया। अब सरकार क्या करेगी, आपको एक ना एक वो भेजेगी, बार कोड भेजेगी, एक रिसीट भेजेगी, उसमें क्या होगा, बार कोड होगा और उसमें पूरी इंफॉर्मेशन दे होगी। अब जब आपको इससे पैसा विड्रॉ करवाना है, आप क्या करो, वो बार कोड ले जाओ अपने फोन में ही, वहां से स्कैन करेगा, आपकी इन्फॉर्मेशन आएगी और आपका पैसा कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा आपके पास। जब आप चाहो उस पैसे को अपने में विड्रॉ कराना। समझ गया ना बात? तो उसको क्या बोला है, ई रूपी सर्विस। देखो पहले तो सीधा ना सरकार से सीधा किसके पास, बैंक अकाउंट में। अभी बोले एक काम और कर लो, बीच में बार कोड भी हो सकता है, क्योंकि जो सर्विस देने वाले ना अलग अलग है, कोई एजुकेशन डिपार्टमेंट वाला है, कोई मिड डे मील वाला है, इस तरह से ये। और एक है ट्रैकर इंफॉर्मेशन पोर्टल भी बनाया हुआ है, ये छोड़ दो। वाईफाई हॉटस्पॉट बना दिए पब्लिक प्लेसेस में, मेनली कहाँ पे, टूरिस्ट प्लेसेस में। और लिटिगेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, लिटिगेशन समझते हो ना, अगर मान लो मेरा कोई केस चल रहा है तो मैं क्या करूंगा, कोर्ट में जाना पड़ेगा, वकील को पूछना पड़ेगा बताओ जी क्या हुआ है। अब क्या होगा, एक ऐसा पोर्टल होगा जहां मैं अपना केस का नंबर डाल के सारा दिख जाएगा, उस उस केस से क्या हुआ, इसको क्या बोलेगा हम, एल एम एस पोर्टल। और नेक्स्ट है revenue and disaster, landslide early warning system कहाँ पे स्टार्ट किया है, किन्नौर में, with the help of G I S G S I. और sale tax and excise department क्या कर रहा है, अब देखो अब क्वेश्चन बनता है हिमाचल प्रदेश नशा निवारण एंड ड्रग पॉलिसी के ऊपर, और नशा निवारण जो सेल बना रहा है वो कौन बना रहा है, स्टेट टैक्स एंड एक्साइज। और after success of popularity of tax hut, tax hut क्या करते हैं, लोगों को ट्रेन करते हैं किसके लिए, जी जीएसटी को किस तरह से फाइल करना है। हाँ ये भी याद रखना, सेस लगाती है सरकार किसके ऊपर, वन रुपीज पर लिकर बॉटल, किसके लिए, गो सेवा के लिए, गाय की रक्षा के लिए। देखो टैक्स कहाँ से इकट्ठा करा जा रहा है, शराबियों से बेचारे, शराबी बोलते ना, हम दूध पीते हैं, हम तो शराबी पीते हैं, फिर भी हमसे क्या ले रहा है, टैक्स ले रहा है। Home and law and order, command and control centre बना देंगे जहाँ से सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से। अब दो ये याद रखना, क्योंकि आपके सिलेबस में क्या है, साइबर क्राइम और ड्रग मेनास, दो पार्ट है। तो two cyber crime police station कहाँ बनेंगे, धर्मशाला एंड मंडी में। और हिमाचल प्रदेश लोकतंत्र पहाड़ी समान क्या राशि, अब पहाड़ी समान राशि पता किसको मिलेगी, जिन लोगों को जेल में रहना पड़ा, कब, इमरजेंसी का टाइम, पता ना इंदिरा गांधी ने गलत किया है, बीजेपी सरकार ने तो बहुत ही गलत किया है। अब जिन लोगों ने बेचारों ने जेल काटी होगी ना, अब उनको क्या मिलना चाहिए, सम्मान मिलना चाहिए, ठीक है ना। तो जेल से जो बेचारे बच कर आए अभी तक, हिमाचल प्रदेश लोकतंत्र पहाड़ी सम्मान राशि। तो अब सवाल है कि पहाड़ी सम्मान राशि किसके लिए है, जो कभी इमरजेंसी के टाइम कहाँ गए थे, जेल। लैंग्वेज एंड आर्ट के अंदर क्या है, आजादी का अमृत महोत्सव।
पचहत्तर साल हमारे आज़ादी के हो गए और देश हमारे स्टेट ने क्या कर दिया, पचहत्तर विलेज कर दिया आइडेंटिफाई। ये पचहत्तर विलेज इतने बड़े बनाने हैं कि दुनिया के कल्चरल मैप पे दिखे। ये कल्चरल मैप होती कंट्री, दुनिया के नहीं इंडिया के। मतलब देखो पचहत्तर साल पूरे किसके हुआ, इंडिया के। हिमाचल ने क्या बना दिया, पचहत्तर विलेज। उनको क्या बोल दिया कि जहां भी कल्चर की बात आएगी वहां सेवेंटी फाइव विलेज कहाँ के मिलने चाहिए, हिमाचल। और कल्चरल पॉलिसी कब की, दो हज़ार इक्कीस की। और कल्चरल फंड कितना है, दो करोड़ का। हाँ, ये याद रखना। अगर स्वर कोकिला अवार्ड किसको बोला गया है, हाँ लता मंगेशकर म्यूजिक कॉलेज खुलेगा, क्या नाम होगा उसका, स्वर कोकिला। और लता मंगेशकर स्मृति राज्य सम्मान, और ये भी स्वर कोकिला के नाम से क्या दिया जाएगा, एक अवार्ड दिया जाएगा किसको, जो लोकल फोक सिंगर होगा हिमाचल का हर साल। री एस्टेब्लिश्ड इमर्ज टेम्पल्स, अब ये भी याद रखना कि बिलासपुर पता ना आपको, बिलासपुर जब इतना बड़ा डैम बना है तो उसके अंदर माना जाता है कि बहुत सारे क्या थे वो टेम्पल डूब गया थे। अब इन्होंने पिछली लिस्ट निकालनी है, उन टेम्पल की सूची तैयार करनी है और उसके नियर बाय क्या करेंगे, उन टेम्पल्स को बना देंगे, ठीक है ना। वैसे बोलते हैं कि काफी टेम्पल डूब गया था वहाँ पे। मल्टीपर्पज कल्चर सेंटर कहाँ बनाना है, ये तो हमने पहले ही पढ़ा है सर्वे में, कहाँ पे है, कुल्लू में। और कल्चर सेंटर कहाँ पे है, ऊना में। State government with the assistant of culture ministry government of India setup Bharatiya Bauddh Darshan Sansthan, ये याद रखना, भारतीय बौद्ध दर्शन संस्थान कहाँ बना है, ताबो में। ये क्वेश्चन तो मेंस में आता है चार नंबर का। भारतीय बौद्ध दर्शन संस्थान से क्या हम समझते हो, ताबो बना है स्पीति में, है ना। और उसके बाद है जी youth and sports state level committee sports को प्रमोट करेगी। और थ्री टायर स्पोर्ट्स होगा महाकुंभ, एम एल ए और एम पी लेवल पे बातचीत होगी उनके, उन, वो, उन लोगों तक उनको आना पड़ेगा वहाँ पे, उनको होता है ना अपना फंड में से पैसा देना पड़ेगा। Cricket, kabaddi, athletics, volleyball, basketball and wrestling, ये ये मैच होना है। और following indoor and outdoor sports complex. अब देखो ना, ये क्वेश्चन बनता है मेंस के लिए। अगर मान लो आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया कि हिमाचल में स्पोर्ट्स को लेकर इंफ्रा के ऊपर क्या हो रहा है, तो आपके पास एक ये भी होगी ना याद, यूथ एंड स्पोर्ट्स सर्विसेज के अंदर क्या है, जो थ्री स्पोर्ट्स महाकुंभ होना है और इसके अंदर साथ में क्या बनना है, इंफ्रा और pre fabricated multipurpose hall. Fabricated multi pre fabricated क्या होता है ना, जैसे ऐसे बनाना, शर्ट टाइप बना देना, शर्ट वो लगता है ना जैसे वही शीट लग गई, शीट शीट से बना दिया है ना, प्रॉपर ईंट और पत्थर का नहीं, वैसे एक हॉल सा बना दिया। ये बनेगा कहाँ पे, नूरपुर में। इंडोर स्टेडियम कहाँ बनेगा, जंजेली, जंजेली वो है मंडी में। Multipurpose hall in government college कहाँ पे, बंगाना। और हॉकी टर्फ कहाँ बनेगा, माजरा सिरमौर। और eight lane four metre synthetic track of Saraswati Nagar, Saraswati Nagar कहाँ पे है, शिमला में। और कंस्ट्रक्शन ऑफ इंडोर स्टेडियम कहाँ मिलेगा, आ, तंडा कोठी डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। तो ये सारे नाम आपने याद रखना है। नेक्स्ट ईयर हो सकता है कि आपको सर्वे मिल जाए। और थ्री बेस्ट युवा मंडल को क्या मिलेगा अवार्ड? पहले को जो सबसे अच्छा काम करेगा, फर्स्ट को इक्यावन सौ इक्यावन थाउजेंड, थर्टी वन थाउजेंड और दूसरे को कितना, इक्कीस। अल्टरनेटिव ट्रांसपोर्ट सिस्टम, देखो ना, एक है भानुपल्ली से बिलासपुर एंड बेरी रेल। अब जो ये भानुपल्ली है ना, कहाँ पे ये? पंजाब के कौन सा इसमें जो आनंदपुर साहिब है ना, आनंदपुर साहिब वाले एरिया में ये एक गांव टाइप है। ये है देखो, अगर आपको दिख रहा होगा ना, ये ये देखो, ये तो गोविंद सागर दिख रहा है यहाँ पे, है ना। ये भानुपल्ली, नैना देवी के साथ इधर क्या पड़ता है, आनंदपुर साहिब। जहां से निकलेगी ये ट्रेन और ये सारा पंजाब में आएगी, फिर कहाँ आएगी, स्वारघाट, फिर बिलासपुर, बरमाना, और यहाँ पे क्या है, बेरी। तो भानुपल्ली है कहाँ पे, पंजाब में। और वैसे एक और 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 दूसरी ट्रेन है नालागढ़ टू नंगल टू तलवाड़ा। तलवाड़ा भी कहाँ पे, तलवाड़ा किस तरह पड़ता है, जो पोंग डैम है ना, पोंग डैम, पोंग डैम है ना, जो पोंग डैम किस साथ लगता है, पंजाब के साथ, पंजाब के साथ लगता है ना पोंग डैम। और वहां से तक कहाँ तक पहुंचेगा ये, नंगल तक। एक रेलवे लाइन ये बनेगी और दूसरी है बद्दी से लेकर चंडीगढ़। तो ये तीन समझ लो। देखो अभी कौन सी चलती है हिमाचल में, पठानकोट से जोगिंदर नगर चल रही है, और कौन सी है, कालका से शिमला। अब जो तीन प्रोजेक्ट है ना, ये बड़े एम्बिशियस प्रोजेक्ट है इंडिया के और हिमाचल के लिए भी। भानुपल्ली, बिलासपुर, बेरी रेल लाइन, और दूसरी कौन सी हो गई, तलवाड़ा। एक और है पोंटा साहिब से कहाँ तक, जगाधरी। देखो जगाधरी हरियाणा वाला जो ये एरिया ना, आ, कौन से वाला, यमुनानगर वाला, हरियाणा का जो एरिया ना, किसके साथ बाउंड्री लगती है, इसके साथ, सिरमौर के साथ ना। इसका भी ये है, इधर है ये यमुनानगर वाला एरिया ना, और इधर क्या पड़ेगा, पोंटा साहिब पड़ेगा। ये देखो यमुनानगर एंड जगाधरी इस तरफ है ये, है ना। तो इधर आगे क्या पड़ गया, पोंटा साहिब वाला एरिया। तो एक ये है, तो तीन। अब देखो पोंटा साहिब टू कहाँ से, जगाधरी, और इन्ना हमीरपुर रेल लाइन। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की जब भी बात करेंगे ना आप, तो हमेशा इसमें एक तो काम करोगे इसके काम पे इंफ्रा के लिए, तो जैसे हम पढ़ते हैं ना ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए एक चीज होना बड़ा जरूरी है, वो क्या है, लॉजिस्टिक।
लॉजिस्टिक में क्या आएगी, ये चीजें भी आ सकती है, कौन से वाली, जो ट्रांसपोर्टेशन की है। तो हिमाचल थोड़ा लैग कर रहा है इस चीज में, तो ये तीन चार प्रोजेक्ट है। उसके बाद है जी परंपरा पर्वतमाला नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो क्या बनाता है, रोपवे, चार वेज अभी स्टेट में है, और एक है बगलामुखी रोपवे। अब बगलामुखी कौन से वाली, मंडी वाली, याद रखना इसको। Airport authority of India and technical clearance, greenfield airport कहाँ पड़ रहा है, बल में, ये हमने पहले पढ़ा है। और देखो नेक्स्ट है हाउसिंग के लिए कौन से कौन से हाउस बनाए हमने, बारह हजार सात सौ सिक्सटी नाइन बेनिफिशरी को मिलेगा बेनिफिट दो हज़ार बाईस तेईस में। मुख्यमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन रूरल और स्वर्ण जयंती। नेक्स्ट है जी employ employed welfare organisation, Atal pension Yojana. Atal pension Yojana किसके लिए ये, अनऑर्गेनाइज सेक्टर, जितना वो कंट्रीब्यूट करेंगे साथ में कौन करेगी, स्टेट। तो पांच हजार पर मंथ मिल सकता है, कब कब, after the age of sixty. और सरकार कितना देगी, कितना कंट्रीब्यूट देगी, दो हजार से लेकर तीन हजार तक। अब यहाँ ना और भी बड़े सारे वर्कर्स थे, इसमें से क्या करते हैं हमने ना सिलेक्टेड लोगों की वो निकाली है कि कितने इनकी सैलरी है। आंगनबाड़ी वर्कर कितनी है वो, नौ हजार, सत्रह सौ बड़ी है। मिनी आंगनबाड़ी वर्कर छः हजार एक सौ, आंगनबाड़ी सहायक चार हजार सात सौ, आशा वर्कर, ऐसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं आशा वर्कर कितनी है, क्योंकि आशा वर्कर बड़ा काम रहा है ना अभी कोविड में, चार हजार सात सौ। मिड डे मील वर्कर पैंतीस सौ, डेली वेजेस तीन सौ पचास, आउट आउटसोर्स वर्कर दो हजार पाँच दस हजार पाँच सौ। अब है जी लास्ट बजट एस्टिमेट। अब देखो जी, अब अगेंस्ट the budget estimate, पिछले वाला बजट इक्कीस बाईस वाला किस में चला होगा अभी, रिवाइज्ड पे, है ना। This year government ने क्या कर दिया है, पिछली बारी था हमारा कितना पचास करोड़ का, पचास हजार करोड़ का, इस बार कितना रखा हुआ है, हाँ। अब देखो the pre revise estimate, pre revise estimate कब का, बीस इक्कीस और बाईस का, कितनी बात करता है ये, सैंतीस सैंतीस हजार करोड़ की। और टोटल एक्सपेंडिचर कितना हुआ, देखो रेवेन्यू आया सैंतीस हजार करोड़ का, एक्सपेंडिचर हुआ है कम, तो इसका मतलब कैसा गया ये सरप्लस में। और जो आने वाला साल है इसके लिए क्या है, रेवेन्यू डेफिसिट वो क्या रखा है, रिसिप्ट छत्तीस हजार तीन सौ पचहत्तर करोड़, एक्सपेंडिचर कितना रखा है चालीस। अब हो सकता है बीच रिवाइज कर दे और बढ़िया बना दे इसको, अगर पता चले कि मानसून बढ़िया आ गया, कोविड का इम्पैक्ट खत्म हो गया टोटली। तो अब यहाँ पे क्या दिख रहा है हमें, रेवेन्यू डेफिसिट और फिस्कल डेफिसिट कितना है, नौ हजार छह सौ करोड़ का, ये देख लेना क्या क्या है। अब नेक्स्ट लास्ट है इसमें, अकॉर्डिंग टू the budget दो हजार बाईस तेईस, हंड्रेड रुपीज कहाँ का जाता है, हमने पहले पढ़ा है, छब्बीस जाता है किसमें, सैलरी में, पंद्रह परसेंट जाता है पेंशन में, दस परसेंट जाता है इंटरेस्ट पेमेंट में, ग्यारह जाता है लोन पेमेंट में, नौ जाता है ग्रांट फॉर ऑटोनोमस बॉडीज।
और remaining twenty nine percent spend on the other activities including the capital work. इसकी लास्ट कोट है जी, miss a meal if you have but don't miss a book. तो अच्छी अच्छी किताबें पढ़ो जीवन में और खुश रहो, ठीक है जी। तो देखो मेरी तरफ से तो आपका सर्वे खत्म, बजट खत्म, और इस शनिवार को आपका होगा क्या, टेस्ट, और टेस्ट भी होगा इसी का ही, सर्वे और बजट का। देखो आपके पास पूरा टाइम है, अगर आप दिन कितने पेजेस के, अगर दिन के आप तीस तीस चालीस चालीस पेजेस पढ़ोगे ना पूरे का, दो दो टेस्ट लिखे हुए, चलो मैं एक बार चेक करता हूँ, है ना। जो पार्ट वन का सिलेबस होगा ना वो मैं आपको बता देंगे, फिर अगले में फिर पार्ट टू कर लेंगे। एक बार पढ़ लो इसको और अगली बारी फिर पेपर रिवाइज कर लेना, है ना। अगर कोई डाउट वगैरह हो गए तो इसका भी यही करेंगे, पेपर कंडक्ट जो भी करेगा और शायद डिस्कस मैं आपके साथ कर लूँ इसको, है ना, क्योंकि जो भी आपके डाउट वगैरह है।